हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आपने अगर इस वीडियो को फर्स्ट पार्ट नहीं देखा तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। गुशन चिनलिंग से पूछता है कि क्या तुम अपना ट्रांसफर नाइन बिजनेस यूनिट में करवाने के लिए तैयार हो? तो चिनलिंग कहती है कि नहीं। गुशन कहता है कि तुम मेरी ऑफर को रिजेक्ट करने में इतनी जल्दी मत करो। चिनलिंग कहती है कि फिर मुझे थोड़ा सा वक्त दो सोचने के लिए, और कुछ देर बाद इसको फिर से इनकार कर देती है। ये कहकर गुशन चला जाता है। चिनलिंग इसको ही जाता हुआ देख रही होती है कि दूसरी साइड से गुशन इसके पास आ जाता है। गुशन कहने लगता है कि मुझे लगता है कि ट्रिपल ए तुम्हें ज्यादा सूट करेगा। चिनलिंग कहती है कि ऐसा तुम्हें लगता है, मैं ऑटम जॉनरा के साथ ज्यादा फेमिलियर हूँ और तुम्हें ये किसने कहा है कि मैं ट्रिपल ए गेम्स के लिए ज्यादा सूटेबल रहूंगी। गुशन कहता है कि तुमने खुद ये कहकर गुशन चिनलिंग को इसकी ड्राइंग दिखाता है। चिनलिंग कहती है कि ये ड्राइंग तो मैंने तब बनाई थी जब मैं बोर हो रही थी। गुशन कहता है कि इस ड्राइंग को देखकर तो ये नहीं लगता कि ये तुमने बोरियत में ड्रॉ की है। चिनलिंग इसको कहती है कि क्या तुम इस बात को लेकर कॉन्फिडेंट हो कि मैं ट्रिपल ए गेम्स में काम करना चाहती हूँ? तो गुशन कहता है कि मुझे नई आइडियाज की जरूरत है। तुमने इंटरव्यू के लिए जो ड्राइंग बनाई थी वो भी काफी अच्छी थी और तुम्हारी स्किल्स को देखकर मुझे यकीन है कि तुम ये काम बहुत अच्छे से कर सकती हो। ये सुनकर चिनलिंग को अच्छा लगता है। गुशन कहता है कि मैं काम और पर्सनल लाइफ को सेपरेट रखता हूँ, इसलिए तुम्हें फिक्र करने की जरूरत नहीं है। चिनलिंग कहती है कि मैं भी काम और पर्सनल लाइफ को मिक्स नहीं करती। पर्सनली हम दोनों ही उस मसले से मूव ऑन कर चुके हैं और जहाँ तक बात रही काम की तो मैं तुम्हारी ऑफर को रिजेक्ट करती हूँ। ये कहकर चिनलिंग जाने लगती तो गुशन कहते कि मुझे जल्दी नहीं है, तुम इस बारे में अभी भी सोच सकती हो। अब चिनलिंग अपना पार्सल रिसीव करने के लिए आई होती है तो गुशन भी यहाँ पर अपना पार्सल लेने के लिए आया होता है। चिनलिंग इसको कहती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? तो गुशन कहते हैं कि शायद तुम भूल गई हो कि हम दोनों का घर साथ साथ है। चिनलिंग अब अपने बॉक्स को जब लेकर जा रही होती है तो गुशन कहते हैं कि क्या तुम्हें मदद की जरूरत है? तो चिनलिंग कहती है कि इतना भारी नहीं है। गुशन कहता है कि मैं तो तुम्हारी टी पकड़ने की बात कर रहा था। चिनलिंग कहती है कि रहने दो, मैं तुम्हें थकाना नहीं चाहती। ये कहकर चिनलिंग अपने बॉक्स को उठाती और यहाँ से चली जाती है। अब गुशन भी चिनलिंग के साथ साथ ही जा रहा होता है और उसको बता रहा होता है कि कहीं इसकी किसी से टक्कर ना हो जाए। अब चिनलिंग की टी गिरने लगती है तो उसको बचाते हुए ये अपना बॉक्स भी गिराने वाली होती है, लेकिन गुशन चिनलिंग को पकड़ लेता है। चिनलिंग गिव अप कर देती है और गुशन से कहती है कि तुम इस बॉक्स को पकड़ लो। अब गुशन इस बॉक्स को ऊपर लेकर जाने लगता है, लेकिन चिनलिंग कहती है कि इसमें डॉग हाउस है। अब ये दोनों इसको पार्क में लेकर आ जाते हैं। गुशन चिनलिंग से कहता है कि मैं इसको अकेला असेंबल कर लूंगा। चिनलिंग गुशन को इसके फाइनल लुक दिखा देती है। गुशन कहता है कि ये तो मैं बहुत आराम से कर लूंगा। चिनलिंग इसको गुड लक कहने के बाद यहाँ से चली जाती है। गुशन इसको जाता हुआ देखकर कहते हैं कि कल तुम आकर रिजल्ट चेक कर लेना। अब गुशन इस डॉग हाउस को बनाने के लिए बैठ जाता है। रात हो गई होती है, गुशन अभी तक डॉग हाउस कंप्लीट नहीं कर पाया होता। चिनलिंग इसको अपनी बालकनी से देख रही होती है। साथ ही यहाँ पर बारिश होना शुरू हो जाती है। चिनलिंग ये देखकर सोचने लगती है कि मुझे इसके पास अम्ब्रेला लेकर जानी चाहिए या नहीं। गुशन काम ही कर रहा होता है कि इसके फोन की बैटरी खत्म हो जाती है। अब कुछ देर बाद यहाँ पर चिनलिंग गुशन के लिए अम्ब्रेला लेकर आती है, लेकिन गुशन यहाँ पर नहीं होता। चिनलिंग कहती है कि मुझे मालूम था कि ये अभी तक यहाँ पर नहीं होगा। साथ ही यहाँ पर गुशन आ जाता है और इससे कहने लगता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रही हो। चिनलिंग जल्दी से गुशन को देखकर अम्ब्रेला फेंक देती है जो ये इसके लिए लेकर आई होती है और कहने लगती है कि मैं तो यहाँ पर तुम्हारा काम देखने के लिए आई थी।
गोशन कहता है कि मैं तो टॉर्च लेने के लिए गया था, तुम वापस घर चली जाओ और फिक्र नहीं करो, कल सुबह तक ये काम कंप्लीट हो जाएगा। चिनलिंग अब यहाँ से जाने लगती है तो ये देखती है कि गोशन अम्ब्रेला पकड़कर काम नहीं कर पा रहा होता, इसलिए चिनलिंग इसके पास आकर अम्ब्रेला पकड़ लेती है। गोशन ये देखकर हैरान भी हो रहा होता है और इसको अच्छा भी लगता है। गोशन अपना काम करना शुरू कर देता है। गोशन चनलिंग को देख रहा होता है तो चनलिंग इसको कहती है कि पीछे मुड़कर मुझे मत देखो। चनलिंग भी गोशन को देख रही होती है। जैसे ही गोशन की नजर इस पर पड़ती है तो चनलिंग इधर उधर देखना शुरू कर देती है। अब ये डॉग हाउस कंप्लीट हो जाता है और इसके साथ ही बारिश भी खत्म हो जाती है। गोशन चनलिंग से कहता है कि मैं दिल से चाहता हूँ कि तुम नाइन्थ बिजनेस यूनिट को ज्वाइन करो, हमें तुम्हारी मदद की जरूरत है। अगर तुम मेरी दोस्त नहीं भी बनना चाहती तब भी तुम मेरी कोवर्कर बनने का तो सोच सकती हो, तुम इसके बारे में जरूर सोचना। ये कहकर गोशन जब पीछे देखता है तो चनलिंग यहाँ से जा चुकी होती है। चनलिंग यहाँ अम्ब्रेला पर ये लेकर गई होती है कि तुम सपने देखते रहो। चनलिंग अब चैट रूम में आकर इन सबसे पूछती है कि मैं मोबाइल गेम्स के लिए कॉन्सेप्ट ड्रॉ करती हूँ, लेकिन अभी मुझे ट्रिपल ए गेम्स के लिए काम करने की ऑफर हुई है, तुम लोग क्या सोचते हो कि मुझे हाँ कहनी चाहिए या नहीं? गोशन इसे कहता है कि क्या तुम ये करना चाहती हो? तो चनलिंग कहती है कि पहले तो मैंने सिर्फ ये फन के लिए ट्राई किया था, मैं ये काम करना भी चाहती हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि मैं उनकी टीम के हिसाब से इतनी ज्यादा स्किलफुल नहीं हूँ। शाओमे और लूताओ तो कहते हैं कि अगर तुम कंफ्यूज हो तो तुम्हें हाँ नहीं कहनी चाहिए। गोशन इसे पूछता है कि क्या तुम ट्रिपल ए गेम्स को पसंद नहीं करती? चनलिंग कहती है कि ट्रिपल ए गेम्स में मेरा इंटरेस्ट सिर्फ इसलिए पैदा हुआ था क्योंकि मैं गोशन को पसंद करती हूँ। ये बात सुनकर गोशन को बहुत अच्छा लगता है। और जब गोशन अपनी टीम लेकर हमारी कंपनी में आया तब मैंने ट्रिपल ए गेम्स के बारे में सीखना शुरू कर दिया। गोशन कहते हैं कि अगर कभी उसको ये मालूम हो कि तुमने ट्रिपल ए गेम्स के लिए काम करना सिर्फ उसकी वजह से शुरू किया था तो उसको बहुत खुशी होगी। चनलिंग कहती है कि मेरे फैंस को भी मेरी ट्रिपल ए की ड्राइंग्स काफी पसंद आती हैं। गोशन कहता है कि इसका मतलब है कि तुम में पोटेंशियल है, तुम्हें ट्राई करना चाहिए, अगर तुम फेल भी हो गई तो एंड में तुम्हारे पास एक्सपीरियंस होगा। चनलिंग कहती है कि तुम ठीक कह रहे हो। आज जुनैन इन्फ्लुएंसर्स के साथ अपनी गेम को प्रमोट करने के लिए मीटिंग कर रहा होता है। ये इन्फ्लुएंसर्स ये बात कर रहे होते हैं कि हमने आज तक कभी भी ट्रिपल ए गेम्स के बारे में कोई रिव्यू नहीं किया, तो हम इसके बारे में इतना ज्यादा श्योर नहीं है। चंशी इनको काफी अच्छे से समझाती है। इसके बाद सुनकर ये इन्फ्लुएंसर्स गेम को रिव्यू करने के लिए तैयार हो जाते हैं। इन इन्फ्लुएंसर्स को चंशी काफी अच्छी लगती है तो ये चंशी को अपनी we chat में ऐड भी करते हैं। अब एक इन्फ्लुएंसर गलती से चंशी के कंधे पर हाथ रख देता है तो चंशी जल्दी से इसको पीछे करती है। इसका इतना एक्सट्रीम रिएक्शन देखकर सभी काफी हैरान होते हैं। चंशी भी माफी मांगने लगती है कि मैंने ये जानबूझकर नहीं किया। ये लोग गेम्स खेलने की बात कर रहे होते तो चुनन कहता है कि गेम्स खेलने में इतनी अच्छी नहीं, जब तुम लोगों का दिल चाहे तो तुम लोग मुझे ऐड कर लेना। ये इन्फ्लुएंसर्स ये सुनकर बहुत खुश हो जाते हैं, लेकिन चंशी को ये सब कुछ देखकर बहुत बुरा लग रहा होता है। इनका इंटरव्यू सक्सेसफुल हुआ होता है तो चुनन इसको डिनर पर लेकर आता है। चंशी कहती है कि मेरी वजह से सब कुछ खराब होने वाला था। चुनन कहता है कि इंट्रोवर्ट होने में कोई भी बुराई नहीं है, तुम्हारे पास सिर्फ एक्सपीरियंस नहीं है, मैं तुम्हें ट्रेन कर सकता हूँ, इसीलिए अपने फियर की वजह से तुम्हें अपने काम पर गिव अप नहीं करना चाहिए। चंशी ये सुनकर बहुत हैरान होती है और सोचने लगती है कि क्या मिस्टर जुनन ने मेरा रेजिग्नेशन लेटर देख लिया है। जुनन चंशी से कहता है कि तुम मेरे अंडर काम कर रही हो, तुम्हें कोई भी मसला होगा तो मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगा, लेकिन एक चीज है जिसे तुम्हें ओवरकम करना है वो ये कि अगर तुम्हें कोई प्रॉब्लम है तो तुम उसके बारे में बात करोगी डरे बगैर। चंशी कहती है कि फिर मुझे क्या करना चाहिए? तो जुनन कहता है कि हम ऑर्डर से स्टार्ट करते हैं, तुम अभी यहाँ पर ऑर्डर दोगी। अब चंशी ये ट्राई करती है और जब ये ऊंची आवाज में ऑर्डर देती है तो बॉस कहता है कि मैंने तुम्हारा ऑर्डर सुन लिया है। चंशी को भी काफी खुशी होती है ऐसा करके। चंशी अपने आप से कहती है कि मेरे बॉस अच्छे हैं इसलिए मुझे काम छोड़कर नहीं जाना चाहिए। चंलिंग जब आज बाहर आती है तो ये इस डॉग का नया घर देखकर बहुत ज्यादा खुश हो रही होती है। दूसरी तरफ गुशन इसकी ड्राइंग देखते हुए कह रहा होता है कि मुझे अभी तक यकीन नहीं आ रहा कि चनलिंग ने ट्रिपल ए में इंटरेस्ट लेना मेरी वजह से शुरू किया था। गुशन कहता है कि आज तो इस चिकन का टेस्ट बहुत ही अच्छा लग रहा है। जब गुशन कचरा फेंकने के लिए बाहर आता है तो चनलिंग ऊपर आते हुए फोन पर डिलीवरी मैन से बात कर रही होती है कि तुमने मेरा ऑर्डर शेल्फ पर रखा है लेकिन वहाँ पर तो कुछ भी नहीं है। गुशन चनलिंग की ये बात सुन लेता है। गुशन चनलिंग के पास आकर कहता है कि तुम्हारा ऑर्डर मिल नहीं रहा है तो क्यों ना हम लोग कैमरा चेक कर लें। चनलिंग कहती है कि अगर मुझे मालूम हो गया कि मेरी डिलीवरी किसने ली है तो मैं उसको मार दूंगी। अब ये दोनों सिक्योरिटी कैमरा चेक करने के लिए आ जाते हैं। सिक्योरिटी गार्ड कहने लगता है कि क्या वो डिलीवरी बहुत इंपॉर्टेंट थी? तो चनलिंग कहती है कि उस तरह के इस पूरी कंट्री में सिर्फ दस हजार ही सेट्स हैं। अब ये दोनों बहुत गौर से देख रहे होते हैं और चनलिंग की डिलीवरी और कोई नहीं बल्कि गुशन ही ले गया होता है। गुशन भी ये देखकर हैरान हो रहा होता है। चनलिंग कहती है कि तुमने किया था, तो गुशन कहता है कि मुझे लगता है कि मैंने गलती से तुम्हारा ऑर्डर ले लिया। साथ ही गुशन को डिलीवरी मैन की कॉल आ जाती है जो उसको कह रहा होता है कि गलती से मैंने तुम्हारा खाना गलत एरिया में डिलीवर कर दिया है। चनलिंग गुस्से में कहती है कि अब मुझे लॉयर चाहिए। अब चनलिंग गुशन को उस स्पेशल मील का बॉक्स कचरे में से ढूंढने के लिए कहती है। गुशन चनलिंग से कहता है कि क्यों ना मैं तुम्हारे लिए एक और सेट ऑर्डर कर दूं। चनलिंग कहती है कि जब तक तुम पहले वाला तलाश नहीं करोगे मैं तुम्हारी ऑफर एक्सेप्ट नहीं करूंगी। गुशन ऐसा करने के लिए मान जाता है। अब जुनैन और चंची वापस जा रहे होते हैं। यहाँ पर एक लड़का बॉटल की वजह से इनकी तरफ आकर गिरने लगा होता है, लेकिन चंची कराटे करना जानती होती है, इस लड़के की खूब धुलाई करती है। ये देखकर तो जुनैन शौक हो जाता है। चंची जब इसको यूं शौक देखती है तो बताने लगती है कि मुझे एक कार्टून कैरेक्टर बहुत पसंद था, इसी वजह से मैंने कराटे क्लासेस ली। अगले दिन जुनैन गोशन पर बहुत हंस रहा होता है ये जानकर कि स्लीप टिल वेक चिलनिंग है। गोशन कहता है कि चिलनिंग ने मुझे कहा था अगर मैं ये एट कैरेक्टर्स कलेक्ट कर लूंगा तो वो मेरे इनविटेशन को एक्सेप्ट कर लेगी। और गोशन ने ये कैरेक्टर्स कलेक्ट भी कर लिए होते हैं और इनको कलेक्ट करने के लिए इसने बहुत सारे यही वाले मील बॉक्स ऑर्डर किए होते हैं। जुनन भी ये खा खा कर थक गया होता है और अब गोशन ऑफिस में काम करने वाली लेडी को कुछ बॉक्सेस दे देता है। आज चलने के डेस्क पर ये सारे एट कैरेक्टर्स मौजूद होते हैं। गोशन ने नोट लिखा होता है कि मैंने अपना वादा पूरा कर दिया है, अब तुम भी अपना वादा पूरा करो। चलने को ये देखकर अच्छा लग रहा होता है कि गुशन ने वाकई में ये सारे कलेक्ट कर लिए हैं। अब चलने मिस्टर जियांग से अपने नाइन बिजनेस यूनिट में ट्रांसफर की बात करने के लिए आती है। ये सुनते ही मिस्टर जियांग इसको अपने ऑफिस से जाने के लिए कह देते हैं। अब चिनलिंग हर मौका तलाश करके मिस्टर जियांग को मनाने की कोशिश कर रही होती है, लेकिन मिस्टर जियांग इसकी बात नहीं मान रहा होता। अब चिनलिंग जब मिस्टर जियांग के पास आती तो मिस्टर जियांग इससे कहते हैं कि अगर तुम दो दिन के अंदर अपने डिपार्टमेंट के सारे टास्क कंप्लीट कर लोगी तो तब मैं तुम्हें नाइन बिजनेस यूनिट में जाने की इजाजत दे दूंगा। चिनलिंग ये सुनकर बहुत खुश होती है, मिस्टर जियांग का शुक्रिया अदा करके यहाँ से चली जाती है। अब दिखाया जाता है कि मिस्टर जियांग गुशन के पास गया था और कहने लगता है कि तुम मेरी टीम का एक और मेंबर अब चुराने की कोशिश कर रहे हो। गुशन मिस्टर जियांग को एक कार्ड देता है, ये यामी गेमर का कार्ड होता है। गुशन कहते हैं कि एक बहुत बड़ा इन्फ्लुएंसर है जिसके बिलियंस फैंस हैं, तुम तो जानते ही होगे कि कोई पैसों की मदद लेकर इससे अपना काम नहीं करवा सकता। तो मिस्टर जियांग कहता है कि तुम क्या कहना चाह रहे हो। गुशन कहता है कि मेरा इसके साथ कनेक्शन है, मैं द लव ब्रोकर को प्रमोट करवा सकता हूँ तुम्हारे लिए। मिस्टर जियांग कहते हैं कि क्या चनलिंग तुम्हारे लिए इतनी ही इंपॉर्टेंट है? गुशन कहता है कि हाँ, चनलिंग मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह यामी के साथ तुम्हारा ये इंटरव्यू इंपॉर्टेंट है। इसी वजह से मिस्टर जियांग ने चनलिंग को गुशन के डिपार्टमेंट में जाने की इजाजत दी होती है। अब गुशन ऑफिस में गेम खेलने वाला होता है कि इतने में यहाँ पर चनलिंग आ जाती है, कहती है कि मिस्टर जियांग मान गए हैं, हम कब से काम शुरू कर सकते हैं। गुशन ये सुनकर बहुत खुश होता है, कहता है कि किसी भी वक्त। चनलिंग अब पानी पीने के लिए जब पीछे मुड़ती है तो इसकी कैंपस हंग की आईडी लॉगिन होती है, इसीलिए गुशन डर जाता है और इसको आवाज देता है कि चनलिंग तुम यहाँ से पानी मत पियो। चनलिंग इसकी बात को इग्नोर करके जाने लगती है तो गुशन इसके सामने आ जाता है और कहता है कि मैं तो ये कहना चाह रहा था कि मैं तुम्हारे लिए बॉटल खोल देता हूँ। चनलिंग जब पानी पीने लगती है तो गुशन स्क्रीन को बंद करने के लिए जा रहा होता है, लेकिन इतने में ही चनलिंग की नजर इस पर पड़ती है तो गुशन वापस आ जाता है और इससे पूछता है कि अब तुम्हें क्या चाहिए। तो चनलिंग कहती है कि मुझे स्नैक चाहिए। चनलिंग ये कहकर जाने लगती है तो गुशन इसको साइड पर करके रोक लेता है। चनलिंग इसको इतना क्लोज देखकर शॉक में आ जाती है। चनलिंग साइड पर देखने वाली होती है, लेकिन गुशन फिर से आकर स्क्रीन कवर कर लेता है। चनलिंग ये देखकर कहती है कि तुम कर क्या रहे हो। गुशन कहता है कि मैं तुम्हें कुछ बताना चाहता हूँ। चनलिंग कहती है कि तुम क्या कहना चाहते हो। गुशन का समझ नहीं आ रहा होता है कि ये चनलिंग से क्या कहे। इतने में यहाँ पर जुनन आ जाता है जो कि इन दोनों को इस तरह से देखकर शॉक में आ जाता है। चनलिंग भी जुनन को देखते ही यहाँ से फौरन चली जाती है। इसके जाते ही गुशन को थोड़ा सुकून मिलता है। जुनन गुशन से कहता है कि अब चनलिंग हमारे साथ काम करने वाली है तो मुझे उसका वीचैट चाहिए होगा। गुशन ये सुनते ही बात बदलने लगता है तो जुनन कहता है कि तुम्हारे पास अभी भी उसका वीचैट नहीं है। गुशन ये सुनकर एम्बेरस हो जाता है और फौरन यहाँ से चला जाता है। अब चनलिंग कैफेटेरिया में खाना खा रही होती है। गुशन भी यहीं पर आ जाता है। जैसे ही चनलिंग की नजर इस पर पड़ती है तो गुशन चनलिंग को देख रहा होता है। अब गुशन अपना खाना लेकर चनलिंग के टेबल की तरफ ही आ रहा होता है। चनलिंग ये देखकर नर्वस हो जाती है और फौरन इसको आता हुआ देखकर पानी लेने के लिए चली जाती है। चनलिंग अपने आप से कहने लगती है कि मुझे क्या हो गया, मैं इससे क्यों छुप रही हूँ। जब ये पानी लेकर जाने लगती है, लेकिन इतने में ही यहाँ पर गुशन आ जाता है, जिसकी वजह से चनलिंग का जूस गुशन के जैकेट पर गिर जाता है। चनलिंग इससे माफी मांगते हुए कहती है कि तुम्हारी जैकेट के लिए मैं तुम्हें कंपनसेट कर दूंगी। गुशन कहते कि कोई बात नहीं, वॉश करने के बाद ये साफ हो जाएगी। चनलिंग कहती कि तुम मुझे अपना क्यूआर कोड दो, मैं तुम्हें क्लीनिंग के पैसे ट्रांसफर कर देती हूँ।
गोशन इसके लिए मान जाता है क्योंकि इसको चन्निंग का वीचैट चाहिए होता है। चन्निंग तो इसको बैंक से पैसे ट्रांसफर करने वाली होती है, लेकिन गोशन इस मौके का फायदा उठाते हुए उसको वीचैट पर ऐड कर लेता है। ये देखकर चन्निंग हैरान होती है। तो गोशन कहते हैं कि मैंने तुम्हें वीचैट में ऐड किया है। चन्निंग कहती है कि कोई बात नहीं, वैसे भी हमें अब एक साथ काम करना है। अब चन्निंग के बालों में कुछ फंसा होता है, गोशन उसको निकालने लगता है। चन्निंग कहती है कि तुम मूव नहीं करना, मैं आदमियों से एलर्जिक हूँ। गोशन चन्निंग की बात पे ज्यादा ध्यान नहीं देता और चन्निंग के बालों से इसको हटा देता है। चन्निंग गोशन में इतना चेंज देखकर हैरान हो रही होती है, इसलिए जल्दी से यहाँ से चली जाती है। गोशन बहुत खुश दिखाई दे रहा होता है कि इसको फाइनली चन्निंग का वीचैट मिल गया है। चन्निंग अब घर पर आकर जब गोशन की ही गेम को स्टडी कर रही होती है तो ऐसा करते हुए चन्निंग को बार बार गोशन का ही ख्याल आ रहा होता है। चन्निंग अपने आप से कहती है कि मैं क्या सोचे जा रही हूँ। ये अपना लैपटॉप लेकर सोफे पर लेट जाती है। इतने में ही चन्निंग की आंख लग जाती है। अब चन्निंग सपना देख रही होती है कि ये गोशन को किस करने वाली है, लेकिन इतने में इसकी आंख खुल जाती है और ये अपने आप को उठकर कहने लगती है कि ये ड्रीम फेक था। अब चन्निंग को कॉल आती है कि इसका लाइसेंस तैयार हो गया है, ये ऑफिस से आकर अपना ड्राइविंग लाइसेंस ले सकती है। इसके बाद चन्निंग अपना ड्राइविंग लाइसेंस लेने के लिए अपने होम टाउन वापस आ जाती है। यहाँ पर एक लड़का चन्निंग को लेने के लिए आता है। चन्निंग इसको कहती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, तो ये कहने लगता है कि तुम्हारे पेरेंट्स बिजी थे इसलिए उन्होंने मुझे तुम्हें पिक करने के लिए भेज दिया है। ये चन्निंग से जाते हुए कहने लगता है कि मेरे पेरेंट्स तो जब भी मुझे देखते हैं वो मुझे फोर्स करते हैं कि मुझे अपने लिए कोई गर्लफ्रेंड ढूंढ लेनी चाहिए, क्या तुम्हारे पेरेंट्स तुम्हें फोर्स नहीं करते? तो चन्निंग कहती है कि नहीं। चन्निंग का फ्रेंड कहने लगता है कि तुम्हारे बॉयफ्रेंड के लिए क्या रिक्वायरमेंट है। चन्निंग कहती है कि वो हैंडसम होना चाहिए, बाकी मुझे किसी चीज से मसला नहीं है। तो ये कहता है कि तुम मेरे बारे में क्या सोचती हो। चन्निंग ये सवाल सुनकर बहुत हैरान होती है। तो ये हंसते हुए कहता है कि मैं तो मजाक कर रहा था। चन्निंग अब चैट रूम में जाकर गुशन को मैसेज करती है कि अगर कोई लड़का आपसे बार बार आपके बॉयफ्रेंड की रिक्वायरमेंट के बारे में बात करे तो क्या वो मुझ में इंटरेस्टेड है? गुशन कहता है कि क्या तुमसे किसी ने अपनी फीलिंग्स कन्फेस की हैं? तो चन्निंग कहती कि नहीं। गुशन कहता है कि ये है कौन? चन्निंग कहती कि ये मेरा नेबर है जिसके साथ मैं बड़ी हुई हूँ, ये मेरी फैमिली से काफी क्लोज है और जब हम छोटे थे तो हम अक्सर एक साथ खेला करते थे। ये सब मैसेज पढ़कर गुशन का मूड ऑफ हो जाता है। गुशन हैरान होते हुए कहता है कि ये तो चन्निंग का चाइल्डहुड स्वीट हार्ट है। गुशन चन्निंग से कहता है कि क्या वो हमेशा तुम्हें पहले अप्रोच करता है? चन्निंग इसका ये मैसेज पढ़कर अपनी और अपने फ्रेंड की चैट हिस्ट्री चेक करने लगती है और गुशन चन्निंग के मैसेज का बेसब्री से इंतजार कर रहा होता है। चन्निंग इसको मैसेज करती है कि मैंने अभी चेक किया है, हमेशा वही मुझे मैसेज करता है। गुशन का मूड बहुत खराब हो चुका होता है। ये चन्निंग से कहता है कि इसका मतलब है कि वो तुम्हें पसंद करता है। चन्निंग कहती है कि फिर मुझे क्या करना चाहिए? तो गुशन कहता है कि अगर वो दोबारा तुमसे इसी तरह की बात करे तो तुम कहना कि तुम्हारा बॉयफ्रेंड है। चन्निंग कहती है कि मुझे भला अब फेक बॉयफ्रेंड कहाँ से मिलेगा? गुशन कहता है कि तुम ये प्रिटेंड करना कि तुम लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हो, तुम कहना कि तुम अपने बॉयफ्रेंड के साथ वीडियो गेम्स खेलती हो। चन्निंग कहती है कि अगर उसने यकीन ना किया तो, तो गुशन कहता है कि लास्ट ट्रिक ये होगी कि मैं तुम्हारा बॉयफ्रेंड बनने की एक्टिंग करूंगा, मैं तुम्हें कॉल कर सकता हूँ। चनलिंग कहती है कि ये अच्छा प्लान है। अब चनलिंग का फ्रेंड पूछता है कि क्या तुम्हारा बॉयफ्रेंड है? चनलिंग कहती है कि मेरा बॉयफ्रेंड है। तो उसका फ्रेंड कहने लगता है कि तुम बहुत सुंदर हो, अगर तुम्हारा बॉयफ्रेंड है तो ये नॉर्मल सी बात है। इसका फ्रेंड कहने लगता है कि तुमने अपने बॉयफ्रेंड को अप्रोच कैसे किया? मैं बहुत टाइम से जिस लड़की को मैं पसंद करता हूँ ये कोशिश कर रहा हूँ कि वो भी मुझे पसंद करे, लेकिन मेरी सभी कोशिशें बेकार जा रही हैं। चनलिंग कहती है कि अच्छा इतनी सी बात थी। अब इसका फ्रेंड इसके बॉयफ्रेंड के बारे में पूछ रहा होता है तो चनलिंग गुशन के बारे में ही सारी बातें इसको बताने लगती है। दूसरी तरफ गुशन तो बहुत ज्यादा डिस्टर्ब दिखाई दे रहा होता है। ये चलने को मैसेज करता है कि क्या तुमने उसको बता दिया? चलने कहती है कि मुझे गलतफहमी हो गई थी, वो किसी लड़की को पसंद करता है और वो उस लड़की को चेस भी कर रहा है। गुशन कहता है कि तुम्हें ये बात कैसे मालूम कि वो लड़की तुम नहीं हो? चलने कहती है कि जैसा तुम कह रहे वैसा नहीं होगा, अब घर आ गया है तो मैं तुमसे बाद में बात करूंगी। गुशन गुस्से में कहने लगता है कि वो तुम्हारे साथ घर जा रहा है। अब गुशन गुस्से में घर से बाहर निकलने लगता है तो अपने आप से सवाल करता है कि वो कहाँ पर रहती है, मुझे तो मालूम ही नहीं है। अब चलने अपने फ्रेंड टेंशन के साथ घर पर आ जाती है। चलने की मॉम टेंशन को रुकने के लिए कह रही होती है, लेकिन टेंशन कहता है कि मुझे एक जरूरी काम से जाना है। टेंशन चलने से कहता है कि जिन और बाकी सब लोग इकट्ठे हो रहे हैं, तुम भी हमें बाद में ज्वाइन कर लेना। इससे पहले कि चलने को जवाब दे, चलने की मॉम कहती है कि ये जरूर जाएगी क्योंकि मैं और इसके डैड दोपहर में कहीं जा रहे हैं तो हम इसके लिए कुक नहीं कर पाएंगे। टेंशन कहता है कि फिर मैं तुम्हें दोपहर में पिक कर लूंगा। ये कहकर ये चला जाता है। अब गोशन घर पर जुनैन के साथ गेम खेल रहा होता है, लेकिन गोशन का ध्यान गेम में नहीं होता। अब गोशन चलने का मैसेज करता है कि हम सब लोग गेम खेलने वाले हैं, क्या तुम हमें ज्वाइन करोगी? जबकि चलनिंग अपने फ्रेंड्स के साथ लंच कर रही होती है। चलनिंग कहती है कि मैं लंच करने के लिए बाहर आई हूँ। तो गोशन कहता है कि तुम इतनी जल्दी किसने इनवाइट कर लिया? चलनिंग कहती है कि मेरे उसी फ्रेंड ने जिसके बारे में तुम्हें बताया था। ये मैसेज पढ़कर गोशन को गुस्सा आ जाता है, कहता है कि अब तो मुझे कंफर्म हो गया है कि वो तुम्हें ही पसंद करता है। लेकिन चलनिंग इसकी बात को सीरियसली नहीं लेती। जुनैन इसको देखकर कहते कि क्या तुम अब भी ये बात एडमिट नहीं करोगे कि तुम चिलनिंग को पसंद करते हो? तो मेरे साथ खेलने के बजाय कब से उससे बात कर रहे हो? गोशन इसकी बात का सही से जवाब नहीं देता। जुनैन कहते कि तुम मेरे दोस्त हो तो मैं तुम्हारी मदद करता हूँ। जुनैन गोशन को एक टेस्ट सेंड करता है जिससे ये बात कंफर्म होगी कि आपको किसी पर क्रश है या नहीं। गोशन ये ट्राई करने से इनकार कर देता है, लेकिन जैसे ही जुनैन यहाँ से उठकर जाता है तो गोशन यही टेस्ट चिलनिंग को सेंड कर देता है। चिलनिंग कहती है कि मैं इसको ट्राई करती हूँ। पहला बिहेवियर ये होता है कि वो आपको छुप छुप कर देख रहा है, लेकिन जैसे ही आप उसकी तरफ देखते हैं तो वो किसी और चीज को देखने लगते हैं। अब चिलनिंग की फ्रेंड इनको कुछ दिखा रही होती है और टेंशन इस सारे टाइम में चिलनिंग को ही देखे जा रहा होता है और जैसे ही चिलनिंग की नजर इस पर पड़ती है तो ये अपने फ्रेंड से बात करना शुरू कर देता है। चिलनिंग ये देखकर बहुत हैरान होती है और गोशन को भी सारी सिचुएशन के बारे में बता देती है। अब गोशन को ये पढ़कर याद आने लगता है कि कैफेटेरिया में ये चलनिंग को चुपके से देख रहा था, लेकिन जैसे ही चलनिंग इसको देखती है तो ये प्रिटेंड करने लगता है कि ये यहाँ पर खाना लेने के लिए आया है। और दूसरा बिहेवियर ये होता है कि, कि वो आपको अपने वीचैट के सभी मूवमेंट्स शो करवाएंगे ताकि आप उनके बारे में ज्यादा जान सकें।
अब चनलिंग इस बारे में अपनी फ्रेंड से पूछती है तो ये कहती है कि मैं चेक करती हूँ और बताती है कि बड़ी अजीब बात है, आज ये सारे मूवमेंट्स टेंशन ने सबके लिए विजिबल किए हैं। गुशन ने भी चनलिंग के लिए अपने सभी वीचैट मूवमेंट्स विजिबल किए होते हैं। तीसरा बिहेवियर ये होता है कि जब आप एक्सीडेंटली उसके हाथ को टच कर लें तो वो शाय महसूस करता है और ये बिहेवियर भी टेंशन में नजर आ रहा होता है। गुशन अपने मूवमेंट्स भी याद करके कंफर्म करता जा रहा होता है। चनलिंग कहती है कि मैं तो बहुत ही शॉक हो गई हूँ। टेंशन पूरी तरह से इस डिस्क्रिप्शन को मैच करता है। गुशन चनलिंग से कहता है कि तुम मुझे अपना फोन नंबर दे दो, किसी इमरजेंसी की सूरत में तुम मुझे मैसेज करना, मैं तुम्हें कॉल कर लूंगा। गुशन जल्दी से चनलिंग का नंबर सेव कर लेता है। गुशन जुनन से पूछता है कि तुमने जो टेस्ट मुझे सेंड किया है क्या वो एक्यूरेट है? जुनन कहता है कि जब मुझे अपनी एक्स पर क्रश था तब मैंने ये टेस्ट अटेम्प्ट किया था और सभी साइंस मैच किए थे। अब सामने एक मैगजीन पड़ी होती है जिसको देखकर गुशन को लगता है कि इसमें चिनलिंग और इसकी पिक्चर है। गुशन जल्दी से मैगजीन बंद कर देता है क्योंकि इसे ये एडमिट करना मुश्किल लग रहा होता है कि ये चिनलिंग को पसंद करता है। अब जब चिनलिंग तंगशन के साथ वापस घर पर जा रही होती है तो गुशन चिनलिंग को कॉल कर देता है और चिनलिंग से कहने लगता है कि इतनी देर हो गई, तुम अभी तक वापस घर नहीं आई, क्या तुम्हें याद भी है कि तुम्हारा बॉयफ्रेंड है? ये सभी बातें गुशन काफी ऊंची आवाज में कर रहा होता है। गुशन ऐसा सवाल करता है कि क्या तुम मुझसे अभी भी प्यार करती हो? तो चनलिंग तंगशन के सामने कह देती है कि हाँ मैं तुमसे प्यार करती हूँ। तंगशन इन दोनों की सारी बातें सुन लेता है। चिनलिंग के मुंह से I love you सुनकर गुशन खुश दिखाई दे रहा होता है। जब ये दोनों घर पहुंच जाते हैं तो तंगशन कहता है कि तुम्हारा बॉयफ्रेंड वाकई में तुम्हारी फिक्र करता है क्योंकि तुम इतनी लेट किसी और के साथ हो। अब हम पहुंच चुके हैं। ये कहते हुए तंगशन चिनलिंग का मोबाइल फोन के हाथ से ले लेता है और कहता है कि तुम उसे कॉल करो ताकि तुम ये बता सको कि तुम बिल्कुल सेफ हो। तंगशन गुशन को वीडियो कॉल कर देता है और फोन चिनलिंग को पकड़ा देता है। गुशन वीडियो कॉल देखकर घबरा जाता है। गुशन को समझ में ही नहीं आ रही होती कि ये कॉल अटेंड करे भी या नहीं, इसलिए गुशन अपना फोन पॉट में रख देता है। चिनलिंग ये देखकर कहती है कि शायद वो बिजी है। तंगशन कहता है कि इतना बिजी है कि तुम्हारी कॉल नहीं अटेंड कर सकता। चिनलिंग कहती है कि शायद वो गेम खेल रहा होगा। तंगशन हंसते हुए कहता है कि क्या वो हमेशा इस तरह करता है, क्या गेमिंग तुम्हारे से ज्यादा इंपॉर्टेंट है? चिनलिंग कहती है कि तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो, मैं वापस जाकर उसे ब्रेकअप कर लूंगी। अब ये तंगशन को बाय बोलकर अपने घर पर आ जाती है। जैसे ही चिनलिंग घर पहुंचती है तो उसकी मॉम कहने लगती है कि मैंने सुना है कि तुम एक लड़के को डेट कर रही हो जिसके पास सिवाय गेमिंग के और कोई टैलेंट नहीं है। डैड कहते कि मैंने तो ये सुना है कि वो गरीब है और तुम्हें अच्छे से ट्रीट भी नहीं करता। चनलिंग कहती है कि मॉम डैड ये बात सच नहीं है। इसके पेरेंट्स इसको तंगशन के लिए कन्विंस करने लगते हैं तो चनलिंग कहती है कि तंगशन सिर्फ मेरा दोस्त है, इसलिए ऐसा नहीं हो सकता। ये कहकर ये अपने रूम में चली जाती है। जब ये अपने रूम में आ जाती है तो गुशन के इसको कॉल आती है। गुशन कहता है कि हनी क्या तुम घर पर पहुंच गई हो? तो चनलिंग कहती है कि मेरे मॉम डैड ने तुम्हें अप्रूव नहीं किया, इसलिए हमें ब्रेकअप करना पड़ेगा। ब्रेकअप का नाम सुनकर गुशन एकदम चौंक जाता है और फिर अपनी टोन को नॉर्मलाइज करते हुए कहता है कि तुम मुझसे ब्रेकअप कर रही हो ताकि तुम अपने चाइल्डहुड फ्रेंड के साथ रिलेशनशिप में आ सको। चनलिंग इसकी बात सुनकर हंस रही होती है और कहने लगती है कि तुमने मेरी वीडियो कॉल क्यों नहीं अटेंड की? गुशन कहता है कि मुझे बस ये डर लग रहा था कि अगर मैंने वीडियो कॉल अटेंड कर ली तो तुम्हारा नेबर कहीं मुझे देखकर बुरा ना फील करे। चनलिंग कहती कि हाँ ये तो तुम ठीक कह रहे हो। इतने में चलने की मॉम इसको बाहर वाटरमेलन खाने के लिए बुला रही होती, इसलिए ये कॉल बंद कर देती है। अगली सुबह गोशन टेनिस कोर्ट जा रहा होता है कि ये देखता है कि चलनिंग वापस आ गई है। चलनिंग को देखते ही गोशन कहता है कि मैं टेनिस कोर्ट नहीं आ रहा, तुम खुद ही खेल लो। गोशन फौरन से चलनिंग के पास आ जाता है और इसके लगेज निकालने में मदद करता है। चलनिंग गोशन से कह भी रही होती है कि मैं सारा सामान ले जाऊंगी, लेकिन गोशन इसका सामान पकड़ने नहीं देता। अब गोशन जब इसका सामान लेकर जा रहा होता है तो चलनिंग इसको कहती है कि मैं अपने होम टाउन गई थी, तुम्हें ये बात कैसे मालूम? गोशन कहता है कि तुम्हारे सामान को देखकर मुझे लगा कि ये तुम्हारे होम टाउन का ही होगा। चलनिंग ये सुनकर गोशन से अपना सारा सामान वापस लेने लगती है तो यहाँ पर खड़ी साइकिल गिरने वाली होती है, लेकिन गोशन साइकिल को गिरने नहीं देता और ये चलनिंग को भी पकड़ लेता है। चलनिंग जब इसको देखने लगती है तो गोशन इसका पास छोड़ देता है और अपना सारा सामान लेकर ये आगे जाने लगती है। गोशन इसके पीछे आकर फिर से सारा सामान पकड़ लेता है। चलनिंग कहती है कि आज तुम इतना अजीब बर्ताव क्यों कर रहे हो? गोशन कहता है कि ऐसी तो कोई बात नहीं है। चलनिंग को इसका ड्राइविंग लाइसेंस मिल गया होता है। चलनिंग अपने ड्राइविंग लाइसेंस की पिक्चर खींचती है और वी चैट पर पोस्ट कर देती है। अब चलनिंग देखती है कि गोशन ने सबसे पहले इसकी पोस्ट को देखा होता है। अब ये गोशन के वी चैट मूवमेंट्स देखने लगती है तो इसको वही टेस्ट वाली बात याद आ जाती है। चलनिंग अपने आप से कहती है कि अगर उसको मुझ पर क्रश है भी तो मुझे इस बात की परवाह नहीं करनी चाहिए। अब मिस्टर चियांग और गोशन को मिस चेन की तरफ से एक मेल आती है कि नेक्स्ट फ्राइडे एक मीटिंग होगी जिसमें दोनों डिपार्टमेंट्स अपने प्रोजेक्ट को एलेबोरेट करेंगे, क्योंकि इसी मीटिंग में डिसाइड किया जाएगा कि किस प्रोजेक्ट को ज्यादा बजट दिया जाएगा। अब मिस्टर चियांग अपने डिपार्टमेंट के साथ मीटिंग कर रहा होता है। चेन्नई ने नाइन बिजनेस यूनिट को पार्ट टाइम काम करने के लिए ज्वाइन किया है। साथ इसको चंची का मैसेज आता है कि दस बजे हमारे डिपार्टमेंट में मीटिंग है, तुम वक्त पर आ जाना। जैसे ही मीटिंग खत्म होती है तो चेन्नई फौरन नाइन बिजनेस यूनिट पहुंच जाती है। चेन्नई को देखकर सभी लोग बातें कर रहे होते हैं कि इतनी देर से हम सिर्फ इसका इंतजार कर रहे थे। अब मीटिंग स्टार्ट हो जाती है। गोशन सबसे चेन्नई को इंट्रोड्यूस करवाता है और कहता है कि तुम फैंशिंग के अंडर काम करोगी। फैंशिंग कहती है कि तुम हमें बताओ कि तुम लिंजी के कैरेक्टर को किस तरह से डिजाइन करोगी। चेन्नई इनको बताने तो लगती है, लेकिन ये बहुत नर्वस महसूस कर रही होती है और इसकी डिस्क्रिप्शन सुनकर कोई भी सेटिस्फाइड नहीं दिखाई दे रहा होता। चेन्नई को ये देखकर अच्छा नहीं लगता तो जुनन जल्दी से सबसे कहने लगता है कि मुझे चेन्नई के कुछ आइडियाज बहुत पसंद आए हैं और इनको दोबारा से बाकी सबको अच्छे से एक्सप्लेन करता है। उसको सुनकर ये लोग सेटिस्फाइड दिखाई दे रहे होते हैं। मीटिंग खत्म होने के बाद फैंचिंग चेन्नई को बात करने के लिए बुलाती है। ये चेन्नई से कहती है कि ट्रिपल ए में तुम्हें ड्रॉ करने से पहले प्लानिंग ग्रुप से भी कम्युनिकेट करना पड़ेगा। चेन्नई कहती है कि मैं इस बात का ध्यान रखूंगी। यहाँ पर गोशन भी इनको बात करते हुए देख लेता है। फैंचिंग इसको वार्न करने लगती है तो चेन्नई कहती है कि तुम फिक्र नहीं करो, अगर मैं अच्छे से काम नहीं कर पाई तो मैं खुद ही तुम लोगों का डिपार्टमेंट छोड़कर चली जाऊंगी, लेकिन ऐसा होगा नहीं। जुनन गोशन से कहने लगता है कि तुम्हें उसके लिए बुरा लग रहा है, लेकिन तुम फिक्र नहीं करो, ये सब एक्सपीरियंस का हिस्सा है। अब गोशन सूजन के पास अपनी गेम का डिटेल प्लान लेकर आता है। सूजन इसको देखकर कहता है लेकिन ये तो कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन है। गुशन कहता है कि अगर तुम हमें लीड डिजाइनर की हैसियत से ज्वाइन कर लोगे तो ये तुम्हारे लिए कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन नहीं रहेगी। ये कहकर गुशन चला जाता है। सूजन को ये प्लान काफी अच्छा लग रहा होता है। अब गुशन जब घर वापस आने लगता है तो ये देखता है कि चनलिंग अभी तक काम कर रही है। घर पर आकर गुशन बालकनी में इंतजार करने लगता है कि चनलिंग कब वापस आएगी। चनलिंग का इंतजार करते हुए गुशन गुलाब की पत्तियां तोड़ने लगता है। काफी इंतजार करने के बाद चनलिंग वापस घर आ जाती है। गुशन चनलिंग को देखकर ये फूल उसके ऊपर फेंक देता है। चनलिंग जब इन फूलों को गिरता हुआ देखती है तो ऊपर देखने लगती है, लेकिन गुशन साइड पर हो जाता है। चनलिंग को ये फूल काफी पसंद आते हैं तो चनलिंग नीचे से फूल की एक पत्ती उठा लेती है। अगली सुबह मीटिंग में चनलिंग लिंजी के कैरेक्टर का ड्राफ्ट सबको दिखाती है। फैंशिंग को तो इसका ड्राफ्ट बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। फैंशिंग चनलिंग के काम को बहुत अग्रेसिवली क्रिटिसाइज करती है, कहती है कि मुझे लगता है कि हमें लिंजी का कैरेक्टर किसी ज्यादा काबिल आर्टिस्ट से ड्रॉ करवाना चाहिए। गोशन चनलिंग से कहता है कि फैंशिंग की बात ठीक है, तुम थोड़ा सा वक्त लेकर एक नया ड्राफ्ट तैयार करो। सूजन चनलिंग को मैसेज करके पूछता है कि नाइन बिजनेस यूनिट में काम करना कैसा है। चनलिंग इसको कहती है कि अगर तुम अपने आप को चैलेंज करना चाहते हो तो तुम इसको ज्वाइन कर सकते हो। अब सूजन मिस्टर जियांग के पास आता है, कहता है कि मैं नाइन बिजनेस यूनिट ज्वाइन करना चाहता हूँ। मिस्टर जियांग कहता है कि गुशन ने तुम्हें जो भी ऑफर किया है मैं तुम्हें वही ऑफर डबल देता हूँ। सूजन कहता है कि गुशन ने मुझे कुछ भी ऑफर नहीं किया, बात यह है कि मैं ट्रिपल ए गेम्स पर काम करना चाहता हूँ, ये मेरा सपना है। मिस्टर जियांग इस पर बहुत गुस्सा करता है, कहता है कि तुम एक नामुमकिन चीज पर अपना कितना वक्त ज़ाया करना चाहते हो। सूजन कहता है कि सिर्फ आप मुझे एक साल का वक्त दें, अगर मैं नाकाम हो गया तो मैं वापस आकर आपके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हूँ। मिस्टर चियांग इसको जाने देता है। अब सूजन अपना प्लान लेकर गुशन के पास आ जाता है। गुशन को इसका प्लान काफी अच्छा लगता है और कहता है कि तुम हमें ज्वाइन कर सकते हो। सूजन कहता है कि सिर्फ मेरी एक शर्त है कि तुम मुझे इस डिपार्टमेंट में लीड डिजाइनर की पोजीशन दोगे। गुशन इसकी शर्त मान जाता है। जुनन कहता है कि तुम सूजन के साथ बहुत पोलाइटली हर चीज को देख रहे हो, जबकि चनलिंग अभी इस डिपार्टमेंट में आई है और तुम उसके साथ बहुत हार्श हो। गुशन कहने लगता है कि इतने सारे एम्प्लॉयज के सामने मैं चनलिंग की साइड नहीं ले सकता, तुम समझ रहे होगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। चुनन इसकी बात सुनकर मुस्कुराने लगता है। अब चुनन चंशी को कुछ काम देने के लिए आता है। चुनन चंशी को बहुत आराम से सब कुछ समझा रहा होता है। चनलिंग ये सब देखने के बाद चंशी से कहती है कि क्या तुम्हें चुनन पर क्रश है? तो चंशी कहती है कि ऐसी कोई बात नहीं है। ये कहते ही फौरन यहाँ से चली जाती है। चनलिंग इसको यूं जाता हुआ देखकर मुस्कुरा रही होती है। जैसे ही चनलिंग आती है तो गुशन कहता है कि इत्तेफाक से हमारी यहाँ पर मुलाकात हो गई। तो चनलिंग कहती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? गुशन कहता है कि मैं जॉगिंग कर रहा हूँ। चनलिंग कहती है कि ठीक है फिर तुम जॉगिंग करो। ये कहकर ये जाने लगती है तो गुशन इसके पीछे आता है। गुशन इससे पूछता है कि तुम्हारा काम कैसा रहा? चनलिंग कहती है कि सब इतना अच्छा चल रहा था कि मुझे काम करते हुए तीन बज गए। गुशन कहता है कि मुझे लगता है कि तुम्हें अपने आराम पर भी फोकस करना चाहिए, मुझे तुम्हारी मेंटल हेल्थ की फिक्र हो रही है। चनलिंग कहती है कि फिर तुम रेस्ट करने के बजाय यहाँ क्या कर रहे हो? तो गुशन कहते हैं कि मैंने कहा ना मैं जॉगिंग कर रहा हूँ। चनलिंग कहती है कि वाओ, तुम सुबह के तीन बजे जॉगिंग कर रहे हो, तुम्हें अपनी जॉगिंग कंटिन्यू रखनी चाहिए। कहकर चनलिंग चली जाती है। अपने घर आने के बाद गुशन चनलिंग को चैट रूम में मैसेज करता है कि तुम्हें डाइस अवार्ड्स का पता है जो कि गेम्स के लिए ऑस्कर अवार्ड जैसे होते हैं। चनलिंग कहती कि मुझे मालूम है क्या रिजल्ट्स आ गए हैं। गुशन इसको अवार्ड्स के रिजल्ट सेंड कर देता है। चिनलिंग अब इस अवार्ड्स के रिजल्ट देखने लगती है तो गुशन कहता है कि तुम्हें स्पेशल थैंक्स को भी देखना चाहिए। चिनलिंग जब ये देखने लगती है जिसको ये अवार्ड मिला होता है उसने गुशन को स्पेशल थैंक्स किया होता है कि इस सब की इंस्पिरेशन और सपोर्ट में मेरे दोस्त गुशन ने मेरी मदद की है। अभी कहने लगता है कि ये तो उसी लड़के का नाम है ना जिस पर तुम्हें क्रश है। चिनलिंग कहती है कि हाँ ये वही होगा। गुशन कहते हैं कि तुम्हारा टेस्ट काफी अच्छा है। चिनलिंग कहती है कि क्या वो तुम्हारा कोई गुमा हुआ भाई है जिसको तुम इतना अच्छे से जानते हो। ये मैसेज पढ़कर गुशन मुस्कुरा रहा होता है। अब चिनलिंग देखती है कि गुशन को भी एक माइनर अवार्ड मिला होता है। अब चिनलिंग गुशन का इंटरव्यू देखने लगती है जिसमें गुशन न्यू कमर्स को गेम से रिलेटेड कुछ बुक्स के बारे में बता रहा होता है। इसको देखते ही चिनलिंग इंटरनेट पर कुछ सर्च करने लगती है। अगली सुबह ऑफिस में चिनलिंग नाइन बिजनेस यूनिट में मीटिंग के लिए जा रही होती है तो चियांग आकर कहने लगता है कि तुम कहाँ पर जा रही हो, हम मीटिंग करने वाले हैं ना। तो चिनलिंग कहती है कि मीटिंग तो दोपहर में है। तो चियांग कहते हैं कि मीटिंग का टाइम चेंज हो गया है और मीटिंग अभी हो रही है। अब चिनलिंग को अपने डिपार्टमेंट की मीटिंग अटेंड करनी पड़ती। दो घंटे बाद के नाइन बिजनेस यूनिट में आती है तो फेंसिंग कहती है कि हमारी मीटिंग दस बजे थी और अब ग्यारह बज गए हैं। चिनलिंग कहती है कि मुझे माफ करना, मैंने जो तुम्हें मैसेज किया था वो तुम्हें सेंड ही नहीं हुआ। फेंसिंग कहती है कि अगर तुम ये जॉब हैंडल नहीं कर सकती तो तुम जाकर गुशन को बता सकती हो, इसलिए यहाँ पर किसी का भी वक्त जाया मत करो। चिनलिंग माफी मांगते हुए कहती है कि लास्ट मिनट पर मेरे डिपार्टमेंट में एक मीटिंग स्टार्ट हो गई थी, इसी वजह से मैं यहाँ नहीं आ सकी। फेंसिंग इसकी बहुत इंसल्ट करती है और कहती है कि काम का तो पहला उसूल ही पंचुअल होना होता है। चिनलिंग कहती है कि मैं डॉक्यूमेंट स्टडी कर लेती फिर तुमसे बात करने के लिए आ जाऊंगी। गुशन भी इन दोनों की बातें सुन रहा होता है। गुशन बाहर आकर फेंसिंग से कहता है कि मुझे एक बिजनेस कॉल अटेंड करनी है तो मैं तुम्हारे साथ मीटिंग नहीं कर सकूंगा, तुम अपने काम पर फोकस करो। अब फेंसिंग चिनलिंग को कुछ डॉक्यूमेंट्स लाने के लिए कह देती है। इसके बाद चिनलिंग लाइब्रेरी में वही बुक्स ढूंढने के लिए आई होती है जो गुशन ने इंटरव्यू में रेकमेंड की होती है। चिनलिंग को ये बुक मिल जाती है, बुक काफी ऊपर पड़ी होती है तो चिनलिंग स्टूल की मदद से जैसे इस बुक को लेने लगती है तो गुशन आकर इस बुक को ले लेता है। गुशन कहता है कि इस बुक के बारे में ज्यादा लोग नहीं जानते, तुम्हें कैसे मालूम है? चिनलिंग कहती है कि किसी ने कहा है कि ये बुक न्यू कमर्स के लिए काफी अच्छी है। गुशन इससे ये बुक वापस ले लेता है, कहता है कि पहले मैंने ये बुक ली थी। चिनलिंग दूसरी कॉपी लेने लगती है तो गुशन वो भी ले लेता है। चिनलिंग कहती है कि तुम्हारे पास एक बुक है तो गुशन कहता है कि मेरी आदत है कि मैं एक बुक पढ़ता हूँ और दूसरी बुक को कलेक्शन के लिए रखता हूँ। चिनलिंग अब गुशन से बुक छीनने लगती है और बुक छीनते हुए चिनलिंग गुशन के ऊपर ही गिर जाती है। गुशन इसको इस तरह से देखते हुए कहता है कि मुझे दो कॉपी ही चाहिए। चिनलिंग कहती है कि तुम पागल हो, ये कहकर चिनलिंग यहाँ से चली जाती है। अब चिनलिंग दूसरे सेक्शन में आकर एक और बुक ढूंढ रही होती है। जैसे इसको ये बुक मिलती है तो गुशन इसे ये बुक भी ले लेता है। चिनलिंग को गुस्सा आ जाता है और कहने लगती है कि क्या तुम ये सब कुछ जानबूझकर कर रहे हो। गुशन इसकी बात का जवाब दिए बगैर इन सभी बुक्स का बिल करवाता है और यहाँ से चला जाता है। चिनलिंग रिसेप्शनिस्ट से पूछती है कि क्या।
आपके पास इन्हीं टाइटल्स की और बुक्स हैं? तो वो कहती है कि ये सभी बुक सोल्ड आउट हो गई हैं। अब चनलिंग गुशन के पीछे आती है। ये गुशन से बुक्स के बारे में बात करने वाली होती है। गुशन कहते हैं कि अगर तुम ये बुक्स पढ़ना चाहते हो तो मैं तुम्हें अपनी बुक्स पढ़ने के लिए दे सकता हूँ। चनलिंग इसकी बुक्स लेने के लिए तैयार हो जाती है, लेकिन गुशन कहता है कि मेरी एक शर्त है। चनलिंग कहती है कि वो क्या है? गुशन कहता है कि इस सारे टाइम में तुम मेरे लिए ड्राइव करोगी। लास्ट टाइम जब मैंने तुम्हारा लगेज उठाया था तो वो बहुत ही भारी था, जिसकी वजह से मेरे रिस्ट में मसला हो गया है। डॉक्टर ने मुझे इसको ज्यादा मूव करने से मना किया है। चनलिंग कहती है कि मुझे नहीं लगता कि इतने छोटे से मसले की वजह से तुम ड्राइव नहीं कर सकते, तुम्हें बस मजीद एक्सरसाइज की जरूरत है। ये सुनकर गुशन यहाँ से जाने लगता है तो चनलिंग इसको रोकती और कहती है कि मुझे तुम्हारी शर्त मंजूर है। अब चनलिंग गुशन की कार में आकर बैठ जाती है। चनलिंग को भी अपना ड्राइविंग लाइसेंस मिला होता है तो इसको कार सही से चलानी नहीं आती होती। कार स्टार्ट करते उसकी गलतियों को देखकर गुशन को भी डर लग रहा होता है कि पता नहीं ये कैसी कार ड्राइव करेगी। अब चनलिंग इतनी स्लो स्पीड में कार चला रही होती है कि इसके पीछे सभी गाड़ियां हॉर्न दे रही होती हैं। गुशन कहता है कि क्यों ना मैं ही अपने एक हाथ से कार ड्राइव कर लूं। चनलिंग पिछली गाड़ियों को गुस्से में कहती है कि मैं रूल्स के मुताबिक कार चला रही हूँ, क्या तुम लोगों को रूल्स नहीं मालूम? अब गुशन सामने देखता है तो सिग्नल रेड होता है। गुशन चनलिंग को ब्रेक लगाने के लिए कह रहा होता है। चनलिंग कहती है कि मुझे भी मालूम है, बोलना बंद करो। ये कहते ही चनलिंग अचानक से ब्रेक लगा देती है। चनलिंग की ड्राइविंग की वजह से गुशन की तो हालत खराब हो गई होती है। चनलिंग इसको गुस्से में कहती है कि मैं अंधी नहीं हूँ, मुझे भी दिखाई देता है, बेहतर ये कि तुम मुझे देखने के बजाय फोन यूज कर लो। अब गुशन एक वीडियो देख रहा होता है। चनलिंग इसको देखते हुए कहती है कि मैं इसको जानती हूँ, काफी पॉपुलर है। गुशन कहता है कि तुम्हें अपना ध्यान सामने रखना चाहिए। चनलिंग इसको देखने के बाद सोचने लगती है कि ये लिंजी के कैरेक्टर के लिए बेस्ट रहेगी। अब चनलिंग वापस घर आकर इन बुक्स को पढ़ने लगती है। अगली सुबह चनलिंग विहान के लिए इसकी फेवरेट कॉफी लेकर आती है और इनको thanks कर रही होती है कि आपने डिपार्टमेंट वन के साथ मेरा स्केड्यूल फिक्स करवाने में बहुत मदद की है। तो विहान कहता है कि फिर तुम्हें गुशन के लिए भी एक कॉफी खरीदनी चाहिए। अब चनलिंग अपना ड्राफ्ट विहान को दिखाने लगती है। विहान इसके ड्राफ्ट को देखकर कहता है कि तुमने काफी इम्प्रूव किया है। विहान चनलिंग को इसके कैरेक्टर के वेपन को इम्प्रूव करने के लिए कह रहे होते हैं और ये चनलिंग से कहते हैं कि तुम्हें चाइनीज ट्रेडिशनल वेपन के बारे में पढ़ना चाहिए। आज प्रोफेसर वांग वेंजी एक लेक्चर देने वाले हैं। गुशन भी यहाँ से गुजरते हुए ये वाली बात सुन लेता है। विहान कहते हैं लेकिन उनके लेक्चर के टिकट्स हासिल करना बहुत ही मुश्किल है, मुझे नहीं लगता कि तुम्हें आज मिल पाएगी टिकट। जब नेक्स्ट टाइम उनका लेक्चर होगा तो मैं तुम्हें पहले बता दूंगा। ये सुनते ही गोशन प्रोफेसर वांग लिंजी से मिलने के लिए आ जाता है। गोशन अपने प्रोफेसर को अपनी गेम का कॉन्सेप्ट दिखा रहा होता है तो उसके प्रोफेसर कहते हैं कि तुमने अच्छा काम किया है और कहने लगते हैं कि सिर्फ तुम मुझे यहाँ पर ये दिखाने के लिए तो नहीं आए होगे। तो गोशन कहता है कि मुझे आपके लेक्चर की एक टिकट चाहिए। प्रोफेसर हंसते हुए कहते हैं कि क्या तुम अपनी गेम के लिए लेक्चर अटेंड करना चाहते हो? गोशन कहता है कि मैं चाहता हूँ कि आर्ट डिपार्टमेंट के मेरे कोलीग आकर आपका लेक्चर अटेंड कर सके ताकि हम गेम में अपने वेपन्स को और इम्प्रूव कर सकें। प्रोफेसर इसके लिए मान जाते हैं। अब चनलिंग भी यहाँ पर आती है और पूछने लगती है कि क्या मैं आज के लेक्चर के लिए टिकट खरीद सकती हूँ? तो ये कहने लगती है कि हमारी टिकट्स तो लास्ट वीक ही सेल हो गई थी। अब चनलिंग जब यहाँ से वापस आ रही होती है तो इसकी मुलाकात सुजिंग से होती है। इसकी टिकट को देखकर कहने लगती है कि तुम भी यहाँ पर लेक्चर लेने के लिए आए हो। तो सूजंग कहता है कि हाँ लेकिन तुम्हें टिकट नहीं मिली। चनलिंग कहती कि नहीं। सूजंग कहता है कि मेरा एक दोस्त है जो कि इस लेक्चर के ऑर्गेनाइजिंग टीम में काम करता है, मैं टिकट के लिए उससे बात कर सकता हूँ। सूजंग कहता है कि तुम मेरा यहीं पर इंतजार करो। इतने में ही गोशन भी यहाँ पर टिकट्स लेकर आ जाता है। ये चनलिंग को देखकर बहुत खुश हो रहा होता है, जल्दी से चनलिंग के पास जाता है तो चनलिंग इसको देखकर कहती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। गोशन इसको ये कहने वाला होता है कि मेरे पास एक एक्स्ट्रा टिकट है। तो चनलिंग कहती है कि लास्ट टाइम तुमने वो सभी बुक्स बाय कर ली थी जो मैं पढ़ना चाहती थी, आज कहीं तुमने ही तो सारा हॉल बुक नहीं कर लिया ताकि मैं ये लेक्चर ना अटेंड कर सकूं। अब सूजन यहाँ पर आकर चनलिंग को कहने लगता है कि मेरा दोस्त कह रहा है कि वो तुम्हारी मदद कर सकता है, लेकिन जो सीट है उसकी जगह इतनी अच्छी नहीं है। चनलिंग कहती है कि मुझे इससे फर्क नहीं पड़ता, मैं बस अंदर जाना चाहती हूँ। चनलिंग गोशन से कहती है कि तुमने देखा ना मेरा लक आज इतना भी बुरा नहीं है। ये कहकर चनलिंग सूजन को लेती है और अंदर चली जाती है। गोशन को गुस्सा आ रहा होता है कि इसकी सारी मेहनत जाया हो गई। अब चनलिंग और सूजन जब लेक्चर लेने के लिए जा रहे होते हैं तो गोशन इनको ऊपर खड़ा देख रहा होता है। यहाँ पर मैनेजमेंट का एक आदमी आकर चनलिंग से कहता है कि हमारे पास एक खाली सीट है, इसलिए आप मेरे साथ आएं। चनलिंग इसके साथ चली जाती है। चनलिंग को फ्रंट सीट मिली होती है। ये सब कुछ गोशन ने करवाया होता है। चनलिंग सूजन से कहती है कि तुम्हारा दोस्त बहुत अच्छा है, लेकिन सूजन को तो मालूम होता है कि ये वो सीट नहीं है जिसकी टिकट इसके दोस्त ने दी है। गोशन अब गुस्से में चनलिंग से कह रहा होता है कि तुम गलत इंसान को थैंक्स कह रही हो। अब ये लेक्चर स्टार्ट हो जाता है। इस लेक्चर के दौरान सूजन चनलिंग को ही देख रहा होता है। जब तक ये लेक्चर चलता रहता है गोशन भी यहीं पर मौजूद रहता है। चनलिंग जब लेक्चर लेकर बाहर आती है तो बारिश हो रही होती है। चनलिंग कहती है कि शायद इसी वजह से मुझे टैक्सी नहीं मिल रही। गोशन चनलिंग के पास आकर कहता है कि मैं तुम्हें घर छोड़ देता हूँ। चनलिंग गोशन के साथ जाने के लिए मान जाती है। इसके साथ ही यहाँ पर सूजंग भी आ जाता है। सूजंग चनलिंग से कहता है कि मैं तुम्हें घर छोड़ देता हूँ। चनलिंग गोशन को बाय बोलती है, कहती है कि मैं और सूजंग जा रहे हैं। अब सूजंग अपना कोट उतार लेता है। चनलिंग कहती है कि इसकी जरूरत नहीं है, तो सूजंग कहता है कि वरना हम भीग जाएंगे। अब ये दोनों ऐसे ही यहाँ से चले जाते हैं और गोशन इनको इस तरह से देखकर बहुत जेलस हो गया होता है। अब जब ये दोनों वापस आ रहे होते हैं तो चनलिंग टिकट और इसको ड्राइव करने के लिए सूजंग को थैंक्स बोल रही होती है। सूजंग कहता है कि वो सीट तुम्हें मेरे दोस्त की वजह से नहीं बल्कि गोशन की वजह से मिली थी। चनलिंग को ये सुनकर अच्छा नहीं लगता। सूजंग चनलिंग से पूछता है कि क्या तुम्हारा और गोशन के दरमियान कुछ चल रहा है, क्योंकि वो तुम्हें दूसरों से काफी डिफरेंटली ट्रीट करता है। ऐसा दिखाई देता है कि वो अपनी हर मुमकिन कोशिश करता है जिससे वो तुम्हें खुश कर सके। चनलिंग इसकी ये बातें सुनकर सोच में पड़ जाती है। दूसरी तरफ गोशन घर पर आकर अपना सारा गुस्सा इन डॉल्स पर निकाल रहा होता है। गोशन अब गुस्से में सूजन को मैसेज करता है कि मुझे नेक्स्ट वीक का सारा प्लान कल सुबह चाहिए और ये ड्राफ्ट्स पंद्रह से कम नहीं होने चाहिए और हर ड्राफ्ट एक दूसरे से मुख्तलिफ हो। गोशन अब चनलिंग को चैट रूम में मैसेज करता है कि क्या तुम मेरे साथ गेम खेलोगी? तो चनलिंग कहती है कि नहीं, मैं बीमार हूँ। गोशन ये सुनकर परेशान हो जाता है और पूछता है कि क्या तुम हॉस्पिटल गई? चनलिंग कहती है कि मैंने मेडिसिन ऑर्डर की है लेकिन राइडर काफी स्लो है इसलिए मुझे अभी तक रिसीव नहीं हुई। इतने में दरवाजा नॉक होता है। चनलिंग को डिलीवरी मैन ऑर्डर देने के बाद चला जाता है। चनलिंग जैसे ही स्लिप देखती है तो ये ऑर्डर गोशन का होता है। साथ ही गोशन लिफ्ट से चनलिंग के लिए मेडिसिन लेकर आ रहा होता है, लेकिन जैसे ही चनलिंग को देखता है तो वापस जाने की कोशिश करता है, लेकिन चनलिंग इसको कहती है कि तुम इतनी रात को बाहर क्या कर रहे थे? गुशन कहता है कि मैं जॉगिंग कर रहा था। चनलिंग कहती है कि तुम्हारा ऑर्डर गलती से मुझे डिलीवर कर दिया था। गुशन मेडिसिन छुपाने की पूरी कोशिश कर रहा होता है। चनलिंग कहती है कि तुम क्या छुपा रहे हो? गुशन कहता है कि कुछ भी नहीं। तो चनलिंग इस पर शक करते हुए कहती है कि तुम जॉगिंग कर रहे थे वो भी बारिश में। ये कहते हुए चनलिंग इसके पास आ जाती है और देखने लगती है कि आखिर ये क्या छुपाने की कोशिश कर रहा है। लेकिन गुशन चनलिंग का फेस दूसरी साइड पर कर देता है ताकि इसे मालूम ना हो जाए कि इसने इसके लिए मेडिसिन खरीदी है। गुशन चनलिंग से कहता है कि तुम्हारा बॉडी टेम्परेचर तो बहुत ज्यादा लग रहा है। तो चनलिंग कहती है कि शायद मुझे बुखार है। ये कहते ही चनलिंग जल्दी से अपने अपार्टमेंट में चली जाती है। चनलिंग डिलीवरी मैन को कॉल करके अपनी मेडिसिन का पूछती है तो वो कहने लगता है कि पहले मुझे गलत मेडिसिन दे दी गई थी, अब मैं उसको वापस करवा रहा हूँ। साथ ही दरवाजा नॉक होता है। चनलिंग दरवाजा खोलती तो बाहर गुशन आया होता है। गुशन चनलिंग से कहता है कि क्या तुम्हारे पास हेयर ड्रायर है? मेरा हेयर ड्रायर खराब हो गया है, मैं बारिश में भीग गया था। चनलिंग अपना हेयर ड्रायर इसको आकर देते हुए कहती है कि अगर तुम बारिश में जॉगिंग करोगे तो तुम भीगोगे ही। गुशन कहता है कि तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं लग रही, मेरे घर पर कुछ मेडिसिन हैं, तुम उनमें से कुछ देख सकती हो। चनलिंग अब गुशन के साथ उसके घर पर आ जाती है। अब गुशन चनलिंग को मेडिसिन देता है। जैसे ही गुशन चनलिंग के लिए पानी लेने के लिए चाहता है तो चनलिंग की नजर एक बुक पर पड़ती है। चनलिंग इस बुक को देखने लगती है। इस बुक में प्रोफेसर वांग के लेक्चर की टिकट मौजूद होती है। ये देखकर चनलिंग को यकीन आ जाता है कि उस दिन सीट इसको गुशन की वजह से ही मिली थी। अब यहाँ नीचे सारी मेडिसिन पड़ी होती हैं जो गुशन अभी खरीद कर लाया होता है। चनलिंग जब मेडिसिन की स्लिप पर टाइम देखती है वो भी कुछ ही देर पहले का होता है। चनलिंग ये देखकर बहुत हैरान होती है। साथ ही गुशन इसके लिए पानी ले आता ताकि ये मेडिसिन ले सके। तो चनलिंग कहती है कि कोई बात नहीं, मैं घर जाकर ले लूंगी और कहती है कि मैं तुम्हें पैसे बाद में ट्रांसफर कर दूंगी। ये कहकर चनलिंग चली जाती है। चनलिंग अपने साथ स्लिप ले आई होती है और इस स्लिप को देखते हुए कहने लगती है कि अभी थोड़ी देर पहले मैंने ग्रुप में मैसेज करके ये बताया था कि मेरी तबीयत खराब है। चनलिंग अब अपना फोन चेक करते हुए कहती है कि मैंने गलती से ग्रुप चैट में मैसेज करने के बजाय कैंपस हंक को मैसेज कर दिया था। इसका मतलब है कि सिर्फ यही जानता था कि मैं बीमार हूँ। चनलिंग हैरान होते हुए कहती है कि कहीं कैंपस हंक की तो गुशन नहीं है। अब, अब चनलिंग अपने कंप्यूटर पर आकर देखती है तो कैंपस हंक गेम खेल रहा होता है। चनलिंग यही देखकर गुशन को कॉल करती है और पूछने लगती है कि तुमने मुझे अभी क्या बताया था कि मुझे ये मेडिसिन कितनी दफा लेनी है। गुशन इसको बता देता है। चनलिंग को गेम से इसकी आवाज नहीं आती तो ये अपने आप से कहने लगती है कि शायद मैंने कुछ ज्यादा ही मिस्ट्री शोज देखना शुरू कर दिए हैं। गुशन का अकाउंट शाओमे ने एक लड़की को इम्प्रेस करने के लिए लिया होता है। शाओमे गुशन को बताता है कि अभी मुझे डोटविस्ट का मैसेज आया था। ये मैसेज पढ़कर गुशन हैरान होता है और सोचने लगता है कि कहीं उसको मालूम तो नहीं हो गया कि मैं ही कैंपस हंक हूँ। अगली सुबह चनलिंग चैट रूम में गुशन को मैसेज करती है कि मैं तकरीबन ठीक हो गई हूँ। तो गुशन कहता है कि अभी तुम्हारी तबीयत सही तरह से ठीक नहीं हुई, तुम्हें एक और दिन ऑफ लेना चाहिए। चनलिंग कहती कि नहीं मैं ठीक हूँ, मुझे बहुत भूख लग रही है, काश मैं भी फ्राइड पैनकेक्स खा सकती, वो भी सिलांट्रो के साथ। चनलिंग जो भी खाना चाहती होती है अपना ऑर्डर डिटेल में गुशन को बताती है। अभी कैंपस हंग का मैसेज पढ़ के चनलिंग कहती है कि ये सेंटेंस तो गुशन भी यूज करता है, लेकिन ये अपने आप से कहती है कि ये दोनों एक ही इंसान नहीं हो सकते, मैंने कल कंफर्म कर लिया था। अब गुशन चनलिंग के बाहर आने का इंतजार कर रहा होता है। जैसे ही चनलिंग आती है तो गुशन जल्दी से लेफ्ट का बटन दबा देता है। गुशन चनलिंग को देखकर कहता है कि मेरा हाथ अब ठीक हो गया है, इसलिए काम पर मैं तुम्हें ले जाता हूँ आज। चनलिंग कहती है कि अपने आप को मुश्किल में डालने की तुम्हें जरूरत नहीं है। गुशन कहने लगता है कि हम सब लोग ओवर टाइम काम कर रहे हैं, तो मैंने तुम सबका शुक्रिया अदा करने के लिए ब्रेकफास्ट खरीदा है। चनलिंग कहती है कि मैंने बात कैंपस हंग से की थी और ब्रेकफास्ट गुशन ने खरीद लिया है। चनलिंग कहती है कि हम साथ में ही चलते हैं। जब ये दोनों जा रहे होते हैं तो चनलिंग ब्रेकफास्ट को देखकर कहती है कि इसने वो बाय नहीं किया जिसके बारे में मैंने कैंपस हंग को बताया था। अब गुशन फोन पर एक डिलीवरी मैन से बात कर रहा होता है। चनलिंग इसके फोन को देखकर कहती है कि क्या तुम भी एफपीएस गेम्स खेलते हो, मैंने तुम्हारे फोन पर कम्युनिटी चैट ऐप देखी है। गुशन कहता है कि मैं कभी कभी खेलता हूँ। चनलिंग कहती है कि क्यों ना मैं तुम्हें ऐड कर लूँ, तो गुशन कहता है कि तुमने तो मुझे कहा था कि तुम्हें इस तरह की गेम्स पसंद नहीं है। चनलिंग कहती है कि मैंने पहले जो भी कहा था उससे फर्क नहीं पड़ता, तुम्हारे अकाउंट का नाम क्या है। गुशन इसको ऐड करने के लिए अपना दूसरा अकाउंट दे देता है। आज की मीटिंग में चनलिंग अपने कैरेक्टर के वेपन के बारे में सबको बता रही होती है। चनलिंग ने बहुत ही एक्स्ट्रॉर्डिनरी काम किया होता है जिसको देखकर सभी इसे काफी इंप्रेस दिखाई दे रहे होते हैं। सभी चनलिंग के डिजाइन को अप्रूव कर देते हैं और इसके लिए क्लैपिंग भी करते हैं। अब आर्ट डिपार्टमेंट कुछ पंपकिन्स को डिजाइन कर रहा होता है। विहान ये देखकर फैंशिंग से कहता है कि तुम ये काम काफी अच्छा करती हो तो तुम कर लो। तो फैंशिंग कहती है कि मैं बिजी हूँ, तो ये चनलिंग को कहती है कि तुम ये काम करो। विहान ये सुनकर काफी खुश होता है। चनलिंग से कहता है कि अब तो फैंशिंग ने भी तुम्हारे स्किल्स को देखकर तुम्हें अप्रूव कर दिया है। चनलिंग ये सुनकर बहुत खुश होती है, कहती है कि मैं ये काम कर लूंगी। चनलिंग फैंशिंग के पास जाती है और कहती है कि मैं जानती हूँ कि तुमने लिंजी के कैरेक्टर पर अपना बहुत टाइम स्पेंड किया है ताकि तुम्हारे डिजाइन को बैकअप के तौर पर इस्तेमाल किया जा सके, इसके लिए मैं तुम्हें थैंक्स करती हूँ। फैंशिंग कहती है कि मुझे थैंक्स करने की जरूरत नहीं है, ये सब मैंने अपनी टीम के लिए किया है। ये कहकर फैंशिंग चली जाती है, लेकिन चनलिंग बहुत खुश दिखाई दे रही होती है।
चनलिंग पार्टी पर पहनने के लिए अपने लिए कोई ड्रेस ढूंढ रही होती है। चनलिंग को तो ये याद ही नहीं होता कि कोई इवेंट आ रहा है, इसलिए इसको अब समझ नहीं आ रहा होता कि आखिर ये पहने क्या है। इतने में यहाँ पर चंची आ जाती है जो कि इसे एक बहुत अच्छे ड्रेस का आइडिया देती है। चंची चनलिंग के मेजरमेंट्स लेने के बाद इसका ड्रेस स्टिच करने के लिए बैठ जाती है। इसके बाद इवेंट को दिखाया जाता है जहाँ पर सभी लोग काफी इंजॉय कर रहे होते हैं। चनलिंग भी यहाँ पर चंची के साथ तैयार होकर आ जाती है। चनलिंग की कोलीग इसकी बहुत तारीफ कर रही होती है कि आज तुम बहुत अच्छी लग रही हो। तो चनलिंग अपनी कोलीग को बताने लगती है कि मेरा ये ड्रेस चंशी ने खुद स्टिच किया है। ये बात सुनकर इसकी कोलीग काफी इंप्रेस होती है और कहने लगती है कि चंशी तुम्हारा ड्रेस भी काफी अच्छा है। तो चंशी कहती है कि ये ड्रेस भी मैंने खुद डिजाइन किया है। ये लोग आपस में बातें कर रहे होते हैं कि इतने में जुनैन चंशी को अपने पास आवाज देकर बुला लेता है। अब चनलिंग और उसकी कोलीग के पास एक आदमी आता है जिसका नाम रन होता है। ये दोनों के साथ ही काफी फ्री हो रहा होता है और ऐसे ही इन दोनों के साथ पिक्चर बनवाने लगता है। लेकिन चनलिंग को ये बात अच्छी नहीं लग रही होती कि रन इसके इतना क्लोज आकर पिक्चर क्यों खिंचवा रहा है। लेकिन चनलिंग इसको कुछ भी नहीं कहती और मुस्कुराते हुए इसके साथ पिक्चर खिंचवा लेती है। अब चनलिंग अपने कोलीग्स के साथ गेम खेलने लगती है, लेकिन इस गेम में चनलिंग हार रही होती है, जिसकी वजह से इसको बार बार ड्रिंक करनी पड़ रही होती है। अब चंशी जुनन की टेंशन हासिल करना चाह रही होती है, इसलिए ये जुनन के पीछे पीछे जा रही होती है। चंशी जुनन को देखते हुए अपने फेस की सिर्फ लेफ्ट साइड इसको दिखा रही होती है। चनलिंग ने इसके साइड पोस्ट की तारीफ की होती है, इसलिए चंशी भी जुनन को अपने फेस की लेफ्ट साइड ही दिखा रही होती है। ये चनलिंग की बात को सही से समझ नहीं पाती। चंशी का यही गोल होता है कि ये जुनन की अटेंशन जरूर हासिल करके रहेगी, इसलिए ये जुनन के पीछे पीछे जा रही होती है। लेकिन ऐसा करते हुए चंशी का सर दीवार में जाकर लगता है। ये देखकर जुनन फौरन इसके पास आ जाता है, पूछने लगता है कि क्या तुम ठीक हो। चंशी जुनन से दूर जाना चाह रही होती है, लेकिन ऐसा करते हुए ये फिर से गिरने लगते हैं। जुनन इसको गिरने से बचा लेता है। चंशी तो ये देखकर बहुत ज्यादा शौक हो जाती है, बाकी सब लोग भी इन दोनों को देखने लगते हैं। जैसे ही चंशी देखती है कि सब लोग इनको देख रहे हैं तो फौरन चंशी भाग जाती है यहाँ से। अब चनलिंग ने गेम में हारने की वजह से काफी ज्यादा ड्रिंक कर ली होती है। अब इसको चैट रूम में गुशन का मैसेज आता है कि तुम क्या कर रही हो। चनलिंग कहती है कि मैं अपने फ्रेंड्स के साथ ड्रिंक कर रही हूँ। ये बात सुनकर गुशन परेशान हो जाता है और पूछने लगता है कि तुमने कितनी ड्रिंक की है। तो चनलिंग कहती है कि तुम फिक्र नहीं करो, मैं चाहे जितना मर्जी ड्रिंक कर लूँ, मुझे खुद को कंट्रोल करना आता है। लेकिन गुशन को इसकी चिंता हो रही होती है। इतने में ही गुशन चनलिंग की रेन के साथ वो पिक्चर देख लेता है। गुशन ये पिक्चर फौरन जुनन को भेज देता है। जैसे ही जुनन ये पिक्चर देखता है तो ये गुशन को कॉल कर लेता है। गुशन जुनन से पूछता है कि आखिर ये रेन कौन है। जुनन कहता है कि ये स्पेशल इफेक्ट कॉन्ट्रैक्टर है और ऐसा दिखाई दे रहा है कि ये चनलिंग में काफी इंटरेस्टेड है। मुझे लगता है कि इसका अगला टारगेट चनलिंग है। ये गुशन को बताने लगता है कि ये शादीशुदा है, इसकी वाइफ बहुत अमीर है तो वो इसको कंट्रोल करके रखती है। ये सब सुनकर तो गुशन को और भी फिक्र हो रही होती है। अब चनलिंग ने तो बहुत ज्यादा ड्रिंक कर ली होती है। ये वॉशरूम के लिए जब यहाँ से जाने लगती है तो चनलिंग की फ्रेंड्स कहती हैं कि हम तुम्हारे साथ चलते हैं, लेकिन चनलिंग इनको अपने साथ लेकर जाने से इनकार कर देती है। अब चनलिंग नशे की हालत में जब वॉशरूम जा रही होती है तो ये गिरने ही वाली होती है कि रेन फौरन से आकर इसको पकड़ लेता है। रेन इसको यूं देखकर जबरदस्ती अपने साथ लेकर जाने लगता है, लेकिन चनलिंग तो इसके साथ जाना भी नहीं चाह रही होती। इतने में यहाँ पर गुशन आ जाता है जो कि चनलिंग को रेन के साथ देखकर इसको पीछे खींचता है और फौरन इसके फेस पर एक पंच मारता है और कहने लगता है कि आखिर तुम्हारी चनलिंग के साथ बदतमीजी करने की हिम्मत कैसे हुई। चनलिंग को तो बिल्कुल भी होश नहीं होती, इसलिए गुशन इसको संभाल लेता है और इसके साथ ही रेन की वाइफ भी यहाँ पर आ जाती है जिसको गुशन अपने साथ लेकर आया होता है। अब मिसेस रेन अपने हस्बैंड को खूब बातें सुनाती हैं, लेकिन चनलिंग ड्रिंक करने की वजह से गुशन को पहचान नहीं पा रही होती। गुशन इन सबसे कहता है कि क्या तुम लोग को दिखाई नहीं दे रहा है, यहाँ पर झगड़ा हो रहा है, तुम लोग पुलिस को कॉल करो। अब चनलिंग गुशन को पहचान लेती है। गुशन को पहचानते ही चनलिंग रिलैक्स हो जाती है। अब ये सब लोग पुलिस स्टेशन आ जाते हैं। अब चनलिंग स्टेबल हो चुकी होती है।
ये और गुशन वापस जा रहे होते हैं। चलनिंग गुशन से कहती है कि तुम जानते थे ना कि मैं ड्रंक हूँ। गुशन इस बात का कोई भी जवाब नहीं देता। चलनिंग कहती है कि मैं जानती हूँ कि तुम कैंपस हंक हो। गुशन ये सुनते ही अपना चेहरा चलनिंग की तरफ करता है और ये काफी शर्मिंदा दिखाई दे रहा होता है। गुशन चलनिंग से कुछ कहने वाला होता है कि इतने में चलनिंग यहाँ से जाने लगती है। गुशन चलनिंग को रोकने की कोशिश कर रहा होता है लेकिन चलनिंग रुक ही नहीं रही होती। अब गुशन चलनिंग का हाथ पकड़कर जब इसको रोकने की कोशिश करता है, इसको रोकता हुआ देखकर चलनिंग इसको अपने पर्स से मारने लगती है क्योंकि चलनिंग को अपनी रिजेक्शन वाला सीन याद आ रहा होता है। चलनिंग गुशन को मारने के बाद यहाँ से जाने लगती है लेकिन गुशन भी जबरदस्ती चलनिंग का हाथ पकड़कर उसको अपनी कार में बिठा लेता है। जब ये दोनों कार में बैठ जाते हैं, गुशन के कुछ कहने से पहले ही चलनिंग कहती है कि मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी। गुशन कहने लगता है कि मैंने तुम्हें पहले ये बात इसलिए नहीं बताई क्योंकि मुझे डर था कि तुम चैट रूम में भी मुझसे बात करना छोड़ दोगी। चलनिंग कहती है कि हाँ मैं तुम्हें इग्नोर करूंगी, क्या कोई और भी बात है जो तुम मुझसे छुपा रहे हो? गुशन अब चलनिंग को बताता है कि जो हमारे स्क्वाड के बाकी टीममेट्स हैं वो भी मेरे दोस्त हैं। चलनिंग को जुनन के बारे में भी मालूम हो जाता है। ये सब सुनकर चलनिंग को गुस्सा आ जाता है और गुस्से में ये गुशन की कार से बाहर आ जाती है। गुशन कार से बाहर आकर चलनिंग से कहने लगता है कि प्लीज तुम मुझे एक और मौका दो। चलनिंग कहती है कि मैं तुम्हें वार्न कर रही हूँ कि मेरा पीछा मत करना। अब जैसे ही चलनिंग घर पहुंचती है तो लिफ्ट में गुशन भी आ जाता है। गुशन चलनिंग से कहने लगता है कि मैंने तुम्हें पहले भी बताया था कि मैं कैंपस हंक हूँ। लास्ट टाइम भी गुशन ने ये बात उसको लिफ्ट में ही बताई होती है। चलनिंग को भी ये बात याद आ जाती है लेकिन जैसे इसका फ्लोर आता है तो ये चली जाती है लिफ्ट से। चलनिंग जैसे ही अपने घर पर आती है तो ये देखती है कि गुशन का पार्सल गलती से इसके घर पर आ गया है। चलनिंग का दिल तो चाहता है कि ये गुशन के पार्सल को उठाकर नीचे फेंक दे लेकिन चलनिंग कहती है कि मुझे इसके साथ कुछ और करना चाहिए। चलनिंग गुशन का पार्सल लेती है और जोर से गुशन के दरवाजे पर फेंक देती है। गुशन ये आवाज सुनते ही फौरन दरवाजा खोलने के लिए आता है क्योंकि इसे लगा था कि शायद चिल्लिंग इससे मिलने के लिए आई है। अब गुशन जब इस पार्सल को खोलता है तो इसको मालूम होता है कि इसके अंदर जो भी होता है चिल्लिंग ने उसको चिल्लिंग ने उसके टुकड़े कर दिए होते हैं। अब गुशन चैट रूम में आकर चिल्लिंग को मैसेज में डॉट भेजता है तो चिल्लिंग कहती है कि क्या है। गुशन कहता है कि मैं तो सिर्फ ये चेक कर रहा था कि तुमने कहीं मुझे ब्लॉक तो नहीं कर दिया। ये मैसेज पढ़ते ही चिल्लिंग गुशन को ब्लॉक कर देती है और गुशन उसको सॉरी का मैसेज सेंड कर ही रहा होता है कि इसको मालूम हो जाता है कि चिल्लिंग ने इसको ब्लॉक कर दिया है। गुशन चलनिंग को वीचैट पर भी मैसेज करता है लेकिन चलनिंग ने वीचैट पर भी इसको ब्लॉक कर दिया होता है। अब गुशन को जुनन की वीडियो कॉल आती है। जुनन गुशन को देखकर कहने लगता है कि तुम्हें क्या हुआ है। चलनिंग के मारने की वजह से इसकी गर्दन पर निशान पड़ गया होता है। गुशन कहता है कि कुछ नहीं, बस एक छोटी सी बहस हो गई थी। जुनन कहने लगता है कि लगता है कि चलनिंग को मालूम हो गया है कि तुम ही कैंपस हंक हो। गुशन इस बात का कोई भी जवाब नहीं देता तो जुनन कहता है कि ये तो फिर सच है, चलनिंग कितनी क्रूअल है। ये सुनते ही गुशन इसकी कॉल बंद कर देता है। दूसरी तरफ चलनिंग गुशन का सारा गुस्सा एक स्टफ टॉय पर उतार रही होती है और ऊंची ऊंची गुशन का नाम लेते हुए कह रही होती कि मैं तुम्हें कभी भी माफ नहीं करूंगी। गुशन तो यूं अपना नाम सुनकर डर जाता है। गुशन चलनिंग की आवाजें सुनने के बाद अपनी बालकनी में आकर देखता है कि कहीं चलनिंग यहीं पर तो नहीं है, लेकिन चलनिंग यहाँ पर नहीं होती। इतने में इसको आवाज आती है कि चलनिंग चलाते हुए कह रही होती कि मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी। गुशन भी कहता है कि ठीक है। अब ये मार्ट पर अपने लिए सैंडविच ढूंढ रही होती है, लेकिन यहाँ पर सारे सैंडविच खत्म हो गए होते हैं। साथ ही गुशन आ जाता है और कहने लगता है कि अगर तुम चाहो तो तुम मुझसे सैंडविच ले सकती हो। चलने कोई भी रैंडम चीज उठाती है कहती है कि मैं यही खा लूंगी, तुम्हारे दिए हुए खाने से कहीं मुझे फूड पॉइजनिंग ना हो जाए। अब गुशन ऑफिस में सभी के लिए स्नैक लेकर आया होता है, लेकिन चलनिंग यहाँ पर मौजूद नहीं होती, तो चेनशी चलनिंग का फेवरेट स्नैक साइड पर कर देती है। अब चलनिंग जब गुशन का दिया हुआ स्नैक खा रही होती है और पूछने लगती है कि उस दिन के बाद से क्या जुनन ने तुम्हें डिफरेंट ट्रीट किया। चंची कहने लगती है कि मुझे जुनन का मैसेज आया था और उसने मुझे कहा कि क्या तुम आजकल एक ही साइड पर सो रही हो। ये बात बताते ही चंची रोने लगती है और चलनिंग भी इसको चुप करवा रही होती है।
चनलिंग चंची से कहती है कि जब तक तुम अपना नया घर नहीं ढूंढ लेती तुम मेरे साथ रह सकती हो। ये सुनकर चंची बहुत खुश होती है। अब गोशन चलने के घर पर आता है तो दरवाजा चंची खोलती है। ये देखकर गोशन एकदम हैरान हो जाता है। चंची से पूछती है कि आप यहाँ पर, तो गोशन कहता है कि मुझे चलनिंग से बात करनी है। चंची चलनिंग को गोशन के आने का बताती है तो चलनिंग कहती है कि मैं यहाँ पर नहीं हूँ। गोशन भी ऊंची आवाज में कहता है कि मुझे काम के बारे में बात करनी है। ये सुनकर चलनिंग दरवाजे पर आ जाती है। गोशन चलनिंग को इसकी फेवरेट बबल टी देता है तो चलनिंग कहती है कि चंची ये बबल टी तुम्हारे लिए है। ये सुनते ही गोशन चलनिंग को ये बबल टी देते हुए कहता है कि मैं तो भूल गया था कि तुम यहाँ पर गेस्ट हो। अब गोशन चलनिंग को काम से रिलेटेड एक यूएसबी देता है जो देने के बाद यहाँ से चला जाता है। चंची इस बबल टी को देखकर कहने लगती है कि इसको लेने के लिए दो घंटे लाइन में लगकर इंतजार करना पड़ता है। चंची इन दोनों के रिलेशनशिप के बारे में क्यूरियस हो रही होती है तो चलनिंग कहती है कि हम सिर्फ नेबर्स हैं, वैसे भी उसने कहा था कि उसको ये फ्री मिली थी तो वो मुझे देने के लिए आ गया। ये कहते ही चलनिंग फौरन अपने रूम में चली जाती है। चंची रूम में जाती है तो चलनिंग की पूरी वार्डरोब की हालत बहुत खराब होती है। ये देखकर चंची वार्डरोब को ठीक करने लगती है तो इसको वार्डरोब में से गुशन का स्केच मिलता है, जिसको देखने के बाद चंची समझ जाती है कि चनलिंग गुशन को पसंद करती है। चनलिंग जब इस यूएसबी ड्राइव को चेक करने लगती है तो इसको पासवर्ड लगा होता है। ये गुशन से यूएसबी ड्राइव का पासवर्ड पूछती है तो गुशन ये मैसेज देखने के बाद इग्नोर कर देता है और खुद आराम से कॉफी पीने लगता है। थोड़ा इंतजार करवाने के बाद गुशन चनलिंग से कहता है कि क्या तुमने मुझे माफ कर दिया है, तो चनलिंग इसको सुनाने के लिए ऊंची आवाज में कहती है कि ऐसा कैसे हो सकता है। अब, अब चनलिंग कुछ देर बाद गुशन के घर पर आकर कहती है कि मैंने इस यूएसबी ड्राइव में लिंग्यू के रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन कंपाइल कर दी है। ये यूएसबी ड्राइव गुशन को देने के बाद चनलिंग अपने घर वापस चली जाती है। अब गुशन जब यूएसबी चेक करने लगता है तो चनलिंग ने यूएसबी का पासवर्ड चेंज कर दिया होता है। गुशन अब डिफरेंट पासवर्ड ट्राई करता है और फाइनली यूएसबी खुल जाती है। चनलिंग ने इसका पासवर्ड बाबा सेट किया होता है। अगले सुबह गुशन को चुनैन की सुबह सुबह कॉल आती है जो कि इसको एक बैड न्यूज देता है। कुछ देर बाद गुशन चलनिंग के घर पर आता है और कहने लगता है कि तुम जल्दी से अपना सामान पैक कर लो, तुम्हें मेरे साथ बीजिंग जाना है। चलनिंग जाने से इनकार कर रही होती है लेकिन गुशन इसके बात सुने बगैर यहाँ से चला जाता है। अब चलनिंग और गुशन बिजनेस ट्रिप पर जाने के लिए तैयार हो गए होते हैं। चलनिंग गुशन से कहने लगती है कि ये कोई इत्तेफाक तो नहीं है कि प्रोजेक्ट डिपार्टमेंट वन वाले भी इस मोमेंट पर लिंग्यू से बात करना चाहते हैं। गुशन कहता है कि तुम्हें लिंजी के कैरेक्टर को मजीद हाईलाइट करने पर फोकस करना चाहिए, बाकी चीजों की फिक्र नहीं करो।
एक्चुअल में लिंग यू एक मार्शल आर्ट आर्टिस्ट है और जियांग भी इसको इसलिए कांटेक्ट करना चाह रहा है ताकि इनकी गेम लोगों में मजीद पॉपुलर हो सके। अब बीजिंग जाते हुए गुशन और चनलिंग लिंगयू के बारे में बात कर रहे होते हैं। इसके बारे में बात करते हुए चनलिंग अपना हाथ गुशन के बाजू पर रख देती है। गुशन को ये देखकर अच्छा लगता है तो चनलिंग कहने लगती है कि मुझे माफ करना, मैं कुछ ज्यादा एक्साइटेड हो गई थी। अब ये दोनों लिंगयू से बात करने के लिए आ गए होते हैं। चनलिंग लिंगयू से कहते कि हमने आपको पहले भी कांटेक्ट किया था हीरोज पाथ गेम के करेक्टर के लिए साथ में काम करने के लिए। लिंगयू कहते कि मुझे आपकी गेम का करेक्टर बहुत पसंद आया, लेकिन आपकी कंपनी से पहले ही मुझे कोई कांटेक्ट कर चुका है और उनकी ऑफर भी काफी अच्छी है। अब लिंगयू के टीम मेंबर हाओ के पाँव में मोच आ गई होती है, इसको हॉस्पिटल लेकर जाया जाता है। अब ये लड़का लिंगयू से कहने लगता है कि क्या तुम्हारा कोई असिस्टेंट नहीं है? तो लिंगयू कहती है कि मेरे पास कोई असिस्टेंट नहीं है, ये तो मेरा दोस्त था जो कि मेरी मदद करने के लिए आ गया। ये सुनते ही चनलिंग गुशन को धक्का देते हुए कहती है कि ये तेजी करना जानता है। अब गुशन लिंगयू के साथ परफॉर्म करने के लिए तैयार हो जाता है और ये करते हुए लिंगयू से कह रहा होता है कि क्या तुम हमें एक और चांस नहीं दे सकती। लिंगयू कहती है कि अगर तुम मेरे साथ ही सही से परफॉर्म कर पाए तो मैं तुम्हारी बात सुनूंगी। गुशन ये काफी अच्छे से परफॉर्म करता है। अब ब्रेक में गुशन नोटिस करता है कि लिंगयू की वाटर बोतल के साथ एक गन वाली की चेन लटकी होती है। चनलिंग गुशन के पास आती है तो गुशन कहता है कि आज गेम में लिमिटेड एडिशन इक्विपमेंट आने वाले हैं। चनलिंग कहती है कि तुम्हें अभी भी गेम की पड़ी हुई है। इतने में लिंगयू कहती है कि मुझे एक जरूरी काम है तो हम थोड़ी देर बाद ये स्टार्ट करते हैं। ये कहकर लिंगयू चली जाती है। अब गुशन और चनलिंग इसके पीछे आते हैं तो लिंगयू को भी गेम्स खेलना पसंद होती है। चनलिंग कहती है कि ये स्कोर अचीव करना आसान तो नहीं है। तो लिंगयू कहती है कि सीजन खत्म होने वाला है तो मैं ये स्कोर जरूर हासिल करके रहूंगी। चनलिंग कहती है कि क्यों ना हम दोनों भी तुम्हें ज्वाइन कर लें। लिंगयू इसके लिए फौरन मान जाती है। अब ये तीनों गेम खेलना शुरू कर देते हैं। गेम में गुशन और चनलिंग के कोऑर्डिनेशन को देखकर लिंगयू कहने लगती है कि तुम दोनों रेगुलरली एक दूसरे के साथ गेम खेलते हो। गुशन तो हाँ कहते हैं लेकिन चनलिंग कहती है कि नहीं। इनके इस जवाब को सुनकर लिंगयू हंसने लगती है। मैच के बाद के दोनों अपनी गेम के बारे में लिंगयू को बताने लगते हैं। चनलिंग लिंगयू को कन्विंस करने के लिए कहने लगते हैं कि हम लोग ट्रिपल ए गेम्स पर काम कर रहे हैं, किसी को भी भरोसा नहीं है कि हम ये काम कर पाएंगे और हमें फ्यूचर में भी चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा, लेकिन हमें किसी भी बात की परवाह नहीं क्योंकि हमें यकीन है कि हम जो भी कर रहे हैं वो बिल्कुल ठीक है। गुशन को चलने की बातें सुनकर बहुत अच्छा लग रहा होता है और चलने को सुनते हुए गुशन को याद आने लगता है कि इसने शुरुआत में ट्रिपल ए गेम के बारे में लोगों को कन्विंस करने में कितनी मुश्किल का सामना करना पड़ा था। गुशन चलने से कहता है कि तुमने ये लाइन क्यों कही कि चाहे मिलियन लोग अगेंस्ट हो लेकिन मैं तो इसी पर काम करूंगी। चलने कहती है क्योंकि हीरोज पाथ को यही लाइन सबसे अच्छे से डिस्क्राइब करती है। गुशन को यह सुनकर बहुत खुशी होती है, कहने लगता है कि तुम ठीक कह रही हो, यही वो लाइन है जो मैं अपनी गेम के जरिए लोगों तक पहुंचाना चाहता हूँ। इसके बाद जब ये दोनों लंच के लिए आते हैं तो चनलिंग को एक मैसेज आता है। चनलिंग मैसेज पढ़कर कहने लगती है कि लिंग्यू हमारे साथ काम करने के लिए तैयार है। ये सुनकर चनलिंग को बहुत ही ज्यादा खुशी होती है और इसी खुशी में चनलिंग गुशन को हग करती है। गुशन चनलिंग को इस तरह से देखकर शौक में दिखाई दे रहा होता है। अब जब चनलिंग यहाँ से जाने लगती है तो गुशन कहता है कि मुझे एक लड़की के लिए गिफ्ट खरीदना है, क्या तुम मेरी मदद कर सकती हो? चनलिंग पूछने लगती है कि उस लड़की की पसंद क्या है, क्या उसको ज्वेलरी पसंद है या और भी दूसरी चीजों के नाम ले रही होती है। तो गुशन कहता है कि उसको ये सब चीजें पसंद नहीं है लेकिन वो बहुत क्यूट है। चनलिंग कहती है कि शायद तुम लिंग्यू के लिए गिफ्ट खरीदना चाह रहे हो। ये गुशन को एक वायरलेस कीबोर्ड दिखाती है। एक्चुअल में गुशन ने चनलिंग को ये कीबोर्ड ऑनलाइन देखते हुए देखा होता है। अब ये दोनों जब रात में घर पर आते हैं तो गुशन ने जो गिफ्ट ऑर्डर किया होता है वो आ भी गया होता है। चनलिंग को ये देखकर अच्छा नहीं लग रहा होता कि गुशन ने किसी और लड़की के लिए गिफ्ट खरीदा है। अब चनलिंग जब अपने घर जाने लगती है तो गुशन इसको रोकता है और इसको एक कीबोर्ड देते हुए कहता है कि दूसरा वाला हाफ प्राइस पर था तो ये तुम रख सकती हो। चनलिंग इसको कहती है कि लेकिन मैं ये एक्सेप्ट नहीं कर सकती, ये कहकर ये गुशन को वापस कर देती है। गुशन कहता है कि ये लड़कियों के लिए इसलिए मुझे सूट नहीं करेगा। चनलिंग जब इसको एक्सेप्ट कर लेती तो कहती है कि मैं तुम्हें पैसे ट्रांसफर कर देती हूँ। तो गुशन कहता है कि इसकी जरूरत नहीं क्योंकि तुमने बिजनेस ट्रिप पर काफी अच्छे से काम किया है, इसको मेरी तरफ से गिफ्ट समझो। ये सुनकर चनलिंग इसका गिफ्ट एक्सेप्ट कर लेती है। घर पर आकर चनलिंग इस कीबोर्ड को ट्राई करते हुए कहती है कि ये कीबोर्ड कितना कूल है। चंची कहती है कि मैंने ऑनलाइन इसकी प्राइस चेक की थी, ये काफी एक्सपेंसिव था। चनलिंग कहती है कि हाँ गुशन ने ये मुझे दिया है। चंची कहती है कि गुशन तुम्हें बहुत अच्छे से ट्रीट करता है। असल में गुशन ने दूसरा कीबोर्ड अपने लिए मंगवाया होता है जिसको देखकर ये बहुत खुश दिखाई दे रहा होता है। अगली सुबह बोर्ड मीटिंग होती है। पहले जियांग डायरेक्टर्स को अपनी गेम के बारे में बताता है। अब बारी आती है गुशन की। अपनी गेम के बारे में बताने के बाद गुशन कहने लगता है कि शायद ये ट्रिपल ए गेम इतने पैसे ना कमा सके जितनी की जियांग की गेम कमा सकती है, लेकिन फिर भी हमें ये गेम डेवलप करनी चाहिए क्योंकि ये चाइना की पहली ट्रिपल ए गेम है और अगर आज तक कभी इस काम को किसी ने नहीं किया तो इसका ये मतलब नहीं है कि इसको अभी भी कोई नहीं कर सकता। गुशन इसके साथ ही बहुत इंस्पायरिंग बातें करता है जो उसको सुनकर यहाँ पर बैठे सभी लोग काफी इंप्रेस होते हैं। अब वोटिंग स्टार्ट हो जाती है और तकरीबन सभी डायरेक्टर्स गुशन की गेम को सपोर्ट करते हैं। गुशन और उसकी टीम बहुत खुश दिखाई दे रही होती है क्योंकि इनको गेम का बजट मिल गया होता है। चनलिंग भी गुशन के लिए बहुत खुश दिखाई दे रही होती है। जियांग तो गुशन से हारने के बाद बहुत ही अपसेट दिखाई दे रहा होता है। अब ये चनलिंग को अपने ऑफिस में बुलाता है और कहने लगता है कि द लव ब्रोकर हमारे डिपार्टमेंट का बेस्ट प्रोजेक्ट है, इसीलिए हमारी गेम के जो मेन कैरेक्टर्स हैं उनके पेट्स का काम मैं तुम्हें दे रहा हूँ। चनलिंग कहते हैं लेकिन मीटिंग तो दो दिन में है। जियांग कहता है कि मैं जानता हूँ कि शेड्यूल थोड़ा टाइट है, लेकिन तुमने दोनों डिपार्टमेंट में ही काफी अच्छे से काम किया तो मुझे नहीं लगता कि तुम्हारे लिए कोई मसला होगा। ये सुनकर चनलिंग कहती है कि फिर मैं अपना बेस्ट करने की कोशिश करूंगी। चनलिंग जब वापस आती तो हुंगजा कहने लगती है कि क्या तुम्हें मिस्टर जियांग ने डांटा है? तो चनलिंग कहती है कि नहीं, मिस्टर जियांग ने मुझे डांटा नहीं बल्कि मुझे मेरा नेक्स्ट टास्क दिया है और ये भी कहा है कि मैं बाकी सबके साथ नाइन्थ बिजनेस यूनिट में काम करने का एक्सपीरियंस शेयर करूं। होंगजिया कहती है कि तुम्हें अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हुए केयरफुल रहना होगा क्योंकि एक्चुअल में वो ये जानना चाह रहे हैं कि आखिर तुम किस डिपार्टमेंट के साथ स्टैंड करती हो। मेरी मानो जहाँ तक मैं मिस्टर जियांग को जानती हूँ, मुझे लगता है कि तुम्हें कुछ टाइम के लिए नाइन्थ बिजनेस यूनिट में काम करना छोड़ देना चाहिए। चनलिंग कहती है कि मुझे नहीं लगता ऐसा करने की जरूरत है, मिस्टर जियांग काफी ब्रॉड माइंडेड है। चनलिंग ऐसे ही अपने दोस्त से बात कर रही होती है कि कुशन भी यहाँ से गुजरता हुआ इसको देख लेता है। चनलिंग ऐसे ही होंगजिया से बात कर रही होती है कि इसकी नजर कुशन पर पड़ती है। कुशन चनलिंग को अपने पास आने के लिए कहता है। चनलिंग इससे पूछती है कि तुम मेरे डिपार्टमेंट में क्या कर रहे हो, तो कुशन कहता है कि कल हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं अपनी इस जीत को, इसलिए तुम्हें भी आना होगा। जियांग इन दोनों को बात करते हुए देख लेता है। चनलिंग इसका इन्विटेशन एक्सेप्ट कर लेती है। अगले दिन ये सब लोग रियल लाइफ सीएस खेलने के लिए आ जाते हैं। सूजन कहने लगता है कि हमारे पास प्लेयर्स कम हैं, इसके साथ ही यहाँ पर कुछ लड़कियां आती हैं जो कि इनकी टीम को ज्वाइन करना चाह रही होती हैं। चुनन की जैसे ही नजर इस लड़की पर पड़ती है तो ये इसको बहुत पसंद आती है। चन्नी भी चुनन को इस लड़की को इस तरह से देखते हुए देख लेती है। सूजन इनसे कुछ कहने वाला होता है कि चुनन इसका मुंह बंद करवा देता है और कहने लगता है कि हमें भी अपनी टीम में दो ही प्लेयर्स की जरूरत है। ये लड़कियां इनके साथ टीम अप करने के लिए तैयार होती हैं। ये देख कर चंची को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। अब ये सब लोग दो टीम्स में डिवाइड हो रहे होते हैं खेलने के लिए। चनलिंग और कुशन के पास रेड स्टिक ही होती है, लेकिन इसी लड़की की टक्कर चनलिंग से होती है। चनलिंग इसकी स्टिक उठाने में इसकी मदद करती है तो जुनन जैसे ही चनलिंग के हाथ में ग्रीन कलर की स्टिक देखता है तो ये गुशन को भी आकर यही स्टिक पकड़ा देता है और गुशन ये देखकर बहुत डिसअपॉइंट हो जाता है कि सूजन, चंशी और चनलिंग एक ही टीम में है। गुशन को तो जुनन पर बहुत गुस्सा आ रहा होता है। अब गेम स्टार्ट हो जाती है। गेम की शुरुआत में ही गुशन और जुनन टीम अप करके सबसे पहले सूजन को एलिमिनेट करते हैं। गुशन चलने के पास आकर कहने लगता है कि तुम्हारे अलावा इस गेम में सभी न्यू कमर्स हैं। गुशन चंची को देखते हुए कहता है कि क्यों ना हम अपने टीममेट स्विच कर लें। चंची तो ऐसा करने के लिए फौरन मान जाती है। चनलिंग कहती है कि तुम, तो गुशन कहता है कि क्यों, क्या तुम डर गई हो?
गुशन और चनलिंग अब एक ही टीम में खेल रहे होते हैं। गुशन खड़ा चनलिंग को देख रहा हो तो चनलिंग कहती है कि तुम मुझे इस तरह से क्यों देख रहे हो, तो गुशन कहता है कि मुझे वो टाइम याद आ रहा है जब हमारी पहली दफा यहाँ पर मुलाकात हुई थी। चनलिंग कहती है कि हाँ, उसी मुलाकात में तुमने मुझे स्नेक कहा था। ये कहकर चनलिंग आगे चली जाती है। अब जुनैन चंशी को शूट करना सिखा रहा होता है। इतने में इसकी नजर उस लड़की पर पड़ती है तो ये चंशी से कहता है कि तुम खुद ही प्रैक्टिस करो और फौरन से उस लड़की के पास आकर शूट करने में उसकी मदद करता है। ये सब देखकर चंशी को अच्छा नहीं लग रहा होता। अब चनलिंग चंशी के पास आती है और ये दोनों जुनन के पास आकर उसी को शूट कर देती हैं। जुनन तो गेम से एलिमिनेट हो चुका होता है। ये लड़की जुनन से पूछती है कि क्या तुम ठीक हो, तो जुनन कहता है कि मेरी एक विश है, क्या तुम मुझे अपने वीचैट
में ऐड कर सकती हो। इससे पहले कि वो लड़की कोई भी जवाब दे पाती, गुशन भी जाकर चुनन को शूट करने लगता है। इसके बाद ये सब लोग सेलिब्रेट करते हैं कि इनको अपनी गेम के लिए बजट मिल गया है। चेनशी चलने को बताती है कि मेरी कॉलेज की फ्रेंड की रूममेट जा रही है तो मैं कुछ दिनों में उसके साथ शिफ्ट हो जाऊंगी। चलने कहती है कि तुम इतनी जल्दी जा रही हो, मेरा घर छोटा है, मैं जल्दी से ज्यादा पैसे कमा कर तुम्हें अपने पास वापस ले आऊंगी। चंचे भी ये बात सुनकर खुश होती है। सबको सेलिब्रेट करता हुआ देखकर चलने गुशन से कहती है कि मुझे तुम्हारे नाइन्थ बिजनेस यूनिट से बहुत जेलसी होती है कि यहाँ पर सब कुछ बहुत कूल है। तो गुशन कहता है कि ये हमारा नाइन्थ बिजनेस यूनिट है और तुम इस डिपार्टमेंट का हिस्सा हो क्योंकि तुम नाइन्थ बिजनेस यूनिट की एक की एनिमेटर हो। ये सुनकर चलने को अच्छा लगता है। वेहान भी चलने से कहने लगता है कि तुम्हें अब नाइन्थ बिजनेस यूनिट में आ जाना चाहिए। अब तो सभी ही चलने को यहाँ पर आने के लिए फोर्स करने लगते हैं। गुशन चलने से कहता है कि तुम नाइन्थ बिजनेस यूनिट में आ जाओ क्योंकि हमें तुम्हारी जरूरत है। चलने ये सब सुनकर बहुत खुश दिखाई दे रही होती है। इतने में ही यहाँ पर जियांग आ जाता है। जियांग को देखकर चलनिंग थोड़ा सा घबरा जाती है। जियांग चलनिंग से कहता है कि तुम दूसरे डिपार्टमेंट के साथ पार्टी कर रही हो, क्या तुमने अपना काम खत्म कर लिया है? चलनिंग इस बात का कोई भी जवाब नहीं देती तो गुशन कहने लगता है कि काम का वक्त खत्म हो गया है और तुम अभी भी इसके साथ स्ट्रिक्टली बिहेव कर रहे हो। जियांग कहता है कि मैं अपने स्टाफ को डिसिप्लिन कर रहा हूँ, ये तुम्हारा मसला नहीं है। गुशन कहता है कि बात करने वाले तुम कौन होते हो? जियांग इन सबको देखकर कहने लगता है कि गुशन एक अच्छा टीचर होगा वरना मेरा बेस्ट स्टाफ यहाँ पर क्यों आता। गुशन कहता है कि जो लीडर्स भी मैनेज नहीं कर सकते उनको यही फिक्र होती है कि दोनों एक दूसरे को बहुत गुस्से से देख रहे होते हैं। फेंशिंग कहने लगती है कि गुशन तो बहुत ही बहादुर है। चंशी कहती है कि मैंने भी गुशन को पहली दफा इस तरह से देखा है। जुनन कहता है कि तुम लोग इनकी फिक्र नहीं करो, ये दोनों हमेशा से ही ऐसे हैं। चिल्लिंग कहती है कि क्यों? जुनन बताने लगता है कि थर्ड ईयर में जियांग स्टूडेंट काउंसिल का प्रेसिडेंट था। कॉलेज के गेम कॉन्टेस्ट में जियांग को पहली ही नजर में गुशन की एबिलिटी नजर आ गई। अब दिखाया जाता है कि जियांग गुशन के पास आता है और कहने लगता है कि हमारा प्रोग्राम पास हो गया है। ये सुनकर गुशन भी बहुत खुश होता है। इसके बाद से ही जियांग गुशन को डिफरेंट कंपनीज में प्रोजेक्ट के लिए ले जाता था और इन दोनों ने कई प्रोजेक्ट्स में पार्टनर्स के तौर पर काम किया। जुनन कहता है कि इन दोनों की पर्सनालिटीज एक दूसरे से बहुत मुख्तलिफ थी। जिस दिन जियांग ग्रेजुएट हो गया था उस दिन जियांग जुनन से कहता है कि तुम गुशन से कह दो कि मैंने ये सारी मुश्किल इसलिए उठाई ताकि ये लीड प्रोग्रामर बन सके। तो गुशन भी कहने लगता है कि तुम गेम्स के जरिए पैसा कमाना चाहते हो लेकिन मैं ग्रो करना चाहता हूँ। गुस्से में जियांग कहने लगता है कि तुम एक कॉलेज स्टूडेंट हो जो कि ट्रिपल ए पर काम करना चाहते हो लेकिन तुम्हें भला इन्वेस्ट कौन करेगा। गुशन कहता है कि जब तक हम ट्राई नहीं करेंगे हमें मालूम कैसे होगा। जियांग कहता है कि ये नामुमकिन है। ये कहकर जियांग चला जाता है यहाँ से। अब जुनन कहता है कि कॉलेज के टाइम में भी ये दोनों डॉट्स के लिए एक दूसरे के साथ मुकाबला किया करते थे और आज भी ये दोनों डॉट्स के लिए एक दूसरे को चैलेंज कर रहे होते हैं। अब ये दोनों डॉट्स खेलना शुरू कर देते हैं। इन दोनों का ही निशाना काफी अच्छा होता है। जियांग का एक निशाना चूक जाता है और गुशन का निशाना बिल्कुल सेंटर में जाकर लगता है। ये कहने लगते हैं कि गुशन जीत रहा है। जियांग कहता है कि ये बात किसने कही है, तो कोई भी मानने को तैयार नहीं होता। गुशन कहता है कि अगर तुम अच्छे नहीं हो तो तुम इस बात का गुस्सा अपने स्टाफ पर नहीं उतार सकते। जियांग गुस्से में आ जाता है, कहने लगता है कि कौन अच्छा नहीं है। गुशन कहता है कि यकीनन तुम। इसी बात पर इन दोनों का झगड़ा शुरू होने लगता है, लेकिन ये सभी लोग आकर इन दोनों को पीछे कर देते हैं। अब जुनन ने बहुत ज्यादा ड्रिंक कर ली होती है, इसलिए चंशी इसको वापस लेकर जा रही होती है। चुनन इसे कहने लगता है कि मेरा फोन कहाँ पर है, मुझे फेंगरू को कॉल करनी है। चंशी चुनन को इसका फोन दे देती है और जैसे ही ये फेंगरू को कॉल करने लगता है तो चंशी को बुरा लग रहा होता है, इसलिए यहाँ से जाने लगती है, लेकिन चुनन इसका हाथ पकड़ लेता है। ये देखकर चंशी बहुत हैरान होती है और जुनन कहने लगता है कि मुझे उससे सबसे पहले क्या कहना चाहिए। और इतने में ही चंची को भी कॉल आ जाती है। जुनन ने चंची को ही कॉल की होती है। चंची जुनन को बताने लगती है कि तुम मुझे कॉल कर रहे हो, लेकिन जुनन इसे यही कह रहा होता है कि तुम मुझे पहले ये बताओ कि मुझे क्या कहना चाहिए। चंची जुनन की कॉल उठा लेती है। जुनन कहने लगता है कि जब मैंने तुम्हें गेम में पहली दफा देखा था तो मुझे एक गाना याद आया। जुनन फेंगरू के लिए गाना गाने लगता है। जुनन कहने लगता है कि तुम बाकी सबसे बहुत डिफरेंट हो, क्या मैं तुम्हारा दोस्त बन सकता हूँ? चंची जब कोई जवाब नहीं दे रही होती तो जुनन कहता है कि क्या तुम मुझसे नफरत करती हो? तो चंची कहती कि नहीं, मैं तुमसे नफरत नहीं करती। तो जुनन कहते कि क्या हम दोस्त नहीं बन सकते? तो चंची इसके लिए हाँ कर देती है। ये सुनकर जुनन बहुत खुश होता है, कहने लगता है कि अभी काफी देर हो गई, मैं तुम्हें कल कॉल करूंगा। कॉल बंद करने के बाद जुनन चंची से कहने लगता है कि वो मेरी दोस्त बनना चाहती है। यही बात कहते हुए चुनन यहीं पर लेट जाता है। दूसरी तरफ गुशन ने भी बहुत ज्यादा ड्रिंक कर ली होती है और चंची इसको वापस घर लेकर जा रही होती है। गुशन इससे पूछ रहा होता है कि वो बेस्ट है या मैं, तो चनलिंग कहती है कि तुम ही बेस्ट हो। चनलिंग अब गुशन के पॉकेट से गाड़ी की चाबी निकालती है। जैसे ये कार खोल रही होती है तो गुशन पीछे की तरफ गिरने लगता है। ये देखते ही चनलिंग फौरन इसको पकड़ती है और गाड़ी में लाकर बिठा देती है। जैसे ही चनलिंग कार में आकर बैठती है तो गुशन इसका हाथ पकड़ लेता है। चनलिंग इसको देख ही रही होती है कि इतने में गुशन की आंख खुल जाती है। ये चनलिंग को यहाँ पर देखकर हैरान हो रहा होता है। चनलिंग गुशन से कहती है कि अगर मैं कहूँ कि मैं तुम्हारी सीट बेल्ट बांधना चाहती हूँ, क्या तुम मेरी बात का यकीन करोगे? तो गुशन कहता है कि नहीं, मैं तुम्हारी बात का यकीन नहीं करूंगा। चनलिंग कहती है कि अगर मैं कहूँ कि मैं तुम्हें मारना चाहती हूँ, क्या तुम मेरी बात का यकीन करोगे? तो गुशन हंसते हुए कहता है कि हाँ, मैं यकीन करूंगा। चनलिंग अब गुशन से कहने लगती है कि तुमने जो मेरे पांच मिलियन देने हैं वो तुम कब दोगे? गुशन कहता है कि कल। चनलिंग ये सुनकर कहती है कि वाकई में? तो गुशन कहता है कि अगर तुम्हें अच्छा लग रहा है तो मैं तुम्हें सब कुछ दे सकता हूँ। चनलिंग कहती है कि कल तुम मुझे प्रमोशन के साथ साथ अपना घर और गाड़ी भी दे देना। ये सुनते ही गुशन कहने लगता है कि मैं तुम्हें ये सब कुछ क्यों दूंगा? चनलिंग ये सुनकर कहती है कि क्या इसका नशा उतर गया है? तो गुशन हंसते हुए कहता है कि ये तो हमारी ज्वाइंट प्रॉपर्टी नहीं होनी चाहिए। अब गुशन जब चुप हो जाता है तो चनलिंग इसको यहाँ से ले जाती है। अगले दिन मीटिंग में गुशन सबसे कह रहा होता है कि हमारा अगला टास्क अपने गेम के लिए प्रमोशनल वीडियो तैयार करना है। इसी प्रमोशनल वीडियो के लिए सभी अपने आइडिया शेयर कर रहे होते हैं। अब चनलिंग कुछ मेमोराइज कर रही होती है, कहने लगती है कि मुझे कुछ ही देर में बात करनी है, लेकिन मैं बहुत ज्यादा नर्वस हूँ। ये सुनकर होंगचा इसको चेयर कर रही होती है, कहने लगती है कि आज की मीटिंग में द लव ब्रोकर गेम के लिए ग्रुप लीडर चुना जाना है और सुबह से यंजन भी इसकी तैयारी कर रहा है। जब मीटिंग खत्म हो जाती है तो विहान फैंशिंग से कहता है कि आर्ट टीम के लिए मैं तुम्हें रेकमेंड करता हूँ। पेंशन कहती है कि मैं इसके लिए इनकार करूंगी क्योंकि ये काम चलने को करना चाहिए। अगर चलने लिंजी के कैरेक्टर के लिए इतना अच्छा काम नहीं करते तो इस वक्त हम सेलिब्रेट नहीं कर रहे होते। विहान कहता है कि मैंने गोशन से पूछा है, वो अब हमारे डिपार्टमेंट का हिस्सा नहीं है। दूसरी तरफ मीटिंग में चनलिंग अपने नॉन बिजनेस यूनिट में काम करने का एक्सपीरियंस भी सबके साथ शेयर कर रही होती है और ये द लव ब्रोकर गेम के लिए आगे क्या काम करेगी उसके बारे में भी सबको बता रही होती है। चनलिंग कहने लगती है कि इस दफा मैंने गेम के हीरो के लिए पेट के तौर पर एक स्ट्रे डॉग डिजाइन किया है क्योंकि इसकी मदद से हम ये शो कर पाएंगे कि हीरो कितना काइंड और अच्छा है। और अब दिखाया जा रहा होता है कि गुशन उसी स्ट्रे डॉग की बहुत ज्यादा केयर कर रहा होता है। चनलिंग को ये आइडिया गुशन को देखकर ही आया होता है। अब चनलिंग जब सबको स्लाइड्स दिखा रही होती है तो गलती से चनलिंग अपने चैट की स्क्रीन भी यहाँ पर शेयर कर देती है जिसमें सभी लोग ये कह रहे होते हैं कि हमें बजट मिल गया है तो हमें अवार्ड भी चनलिंग को देना चाहिए। होंगजिया जैसे ही चनलिंग को सामने देखने के लिए कहती है तो चनलिंग ये सब देखकर बहुत ज्यादा एम्बेरस हो जाती है। चनलिंग जल्दी से अपना लैपटॉप बंद कर देती है। जियांग कहता है कि आज मैं एक अनाउंसमेंट करना चाहता हूँ। चनलिंग ने दोनों डिपार्टमेंट्स में ही रहकर काफी अच्छा काम किया है और इतने थोड़े वक्त में इसने पेट्स पर भी इतना अच्छा काम किया है, तो द लव ब्रोकर की लीडर मैं चिलनिंग को चुनता हूँ। ये सुनकर चनलिंग बहुत सरप्राइज होती है। चनलिंग जब रात में वापस आते तो लिफ्ट बंद हो रही होती है। गुशन चनलिंग को देखकर लिफ्ट इसके लिए रोक लेता है। गुशन कहता है कि मैंने सुना है कि तुम्हारी प्रमोशन हो गई है। चनलिंग कहती है कि हाँ। गुशन चनलिंग को इसके लिए कंग्रेचुलेशंस कहता है। चनलिंग इसको थैंक्स बोलती है। अब इन दोनों का फ्लोर आ गया होता है तो ये दोनों लिफ्ट से बाहर आते हैं। चनलिंग अपने घर जा ही रही होती कि यहाँ पर ये एक बग देखती है जिसको देखकर चनलिंग चिल्लाने लगती है। चनलिंग इससे डरते हुए गुशन के पास चली जाती है। गुशन को भी समझ नहीं आ रही होती इसलिए चनलिंग को उठा लेता है। इतने में ही चनलिंग की मॉम घर का दरवाजा खोलती है तो ये इन दोनों को साथ में देखकर बहुत ज्यादा हैरान होती हैं। अपनी मॉम को देखकर चनलिंग गुशन से कहती है कि तुम मुझे नीचे उतारो। चनलिंग की मॉम जब इनके पास आती हैं तो गुशन भी चनलिंग की मॉम को हेलो बोलता है। चनलिंग की मॉम कहती है कि ये सब क्या था, क्या यही तुम्हारा वो गेमर बॉयफ्रेंड है? चनलिंग कहती कि नहीं, ये मेरा लीडर है। ये सुनते ही चनलिंग की मॉम बहुत अच्छे से गुशन से मिलने लगती हैं और कहने लगती है कि आपको इसको घर पर छोड़ने की जरूरत नहीं थी। तो चनलिंग अपनी मॉम से कहती है कि मॉम ये सामने वाले घर में रहता है। ये सुनकर मॉम कहने लगती है कि फिर तो ये बहुत ही अच्छा मैच है। चनलिंग की मॉम तो गुशन को देखकर बहुत ही खुश दिखाई दे रही होती है और इससे पूछते हैं कि क्या तुम सिंगल हो? गुशन कहता है कि हाँ मैं सिंगल हूँ। चनलिंग अपनी मॉम से कहती है कि मॉम मुझे आपको एक बहुत जरूरी बात बतानी है। तो मॉम कहती है कि जल्दी कहो। चनलिंग कहती है कि मॉम मैं इमॉर्टल हूँ इसलिए मुझे इजाजत नहीं है कि मैं प्यार करूँ। ये सुनकर गुस्से में चनलिंग की मॉम इसको मारने लगती है और कहती है कि अगर तुम इमॉर्टल होती तो क्या तुम इसको अपने आप को उठाने की इजाजत देती? तो चनलिंग कहती कि वो तो इसलिए क्योंकि जमीन पर कॉकरोच था। ये सुनकर भी चनलिंग की मॉम इसको मार ही रही होती है। चनलिंग की मॉम गुशन से कुछ कहने लगती है लेकिन चनलिंग जबरदस्ती अपनी मॉम को घर में ले जाती है। चनलिंग की अगली सुबह जब आंख खुलती है तो उसे घर से बातें करने की आवाज सुनाई दे रही होती है। जैसे ही जाकर देखती है तो गुशन इसकी मॉम का मसाज कर रहा होता है। ये देखकर चनलिंग बहुत हैरान होती है। गुशन चनलिंग की मॉम का मसाज कर रहा होता है। चनलिंग यहाँ पर आकर गुशन से कहने लगती है कि तुम यहाँ पर क्या कर।
कर रहे हो? चनलिंग की मॉम कहने लगती है कि ये तुम्हारे लिए ब्रेकफास्ट लेकर आया है, तुम तो सो रही थी, इसने पिछले दो घंटों में घर के काफी सारे काम भी कर लिए हैं और अब ये मेरा मसाज भी कर रहा है। चनलिंग अपनी मॉम के पास आकर बैठ जाती है तो चनलिंग की मॉम गोशन को भी यहाँ पर बैठने के लिए कहती हैं। चनलिंग की मॉम गोशन से कहती है कि तुम ये दही ट्राई करो कि मैंने घर में खुद बनाया है। गोशन जब इसको ट्राई करता है तो इसकी मॉम पूछती है कि कैसा है, तो गोशन कहता है कि इसका टेस्ट तो बिल्कुल वैसा ही है जैसा मेरे बचपन में हुआ करता था, मेरी मॉम भी ऐसा ही बनाया करती थी। चलने की मम्मी सुनकर बहुत खुश होती है, कहने लगती है कि जब भी तुम्हारा दिल करे तो तुम मेरे पास आकर इसको खा सकते हो। ये सुनकर गोशन बहुत खुश होता है, चलने की मॉम को थैंक्स करने लगता है। चलने इन दोनों को ही गौर से देख रही होती है। बस गोशन चलने के प्लेट में खाना डाल रहा होता है। इसको यूं देखकर मॉम कहने लगती है कि तुम दोनों को देखकर मुझे वो टाइम याद आ गया जब मैं और चलने के डैड यंग हुआ करते थे। चलने के डैड बिल्कुल तुम्हारी तरह थे, वो भी मुझे ब्रेकफास्ट डिलीवर किया करते थे और मेरे लिए घर के काम करते थे। ये सुनकर गुशन हंसने लगता है। मॉम बताने लगती है कि चलने के डैड शेचंग फर्स्ट मिडल के स्कूल हंग थे। गुशन ये सुनकर बहुत हैरान होता है, कहने लगता है कि मेरी मॉम ने भी इसी स्कूल से पढ़ा है। चलने की मॉम कहती है कि तुम्हारी मॉम का नाम क्या है, तो गुशन कहता है कि मेरी मॉम का नाम गोयोन पिंग है। ये सुनकर चलने की मॉम बहुत सरप्राइज होती है और कहने लगती है कि मैं और योन पिंग क्लासमेट्स हुआ करते थे। ये दोनों तो एक दूसरे से बात करते हुए काफी खुश दिखाई दे रहे होते, लेकिन चलने इनकी बातें सुनकर इरिटेट हो रही होती है। चलने की मॉम कहने लगती है कि ये फेट है जिसने हमें मिलाया है, अब देखो तुम मेरी बेटी के साथ रहते हो। तो चलने अपनी मॉम से कहती है कि मॉम ये मेरे साथ नहीं रहता, ये मेरे सामने वाले घर में रहता है। चलने की मॉम कहती है कि ये एक ही बात है कि क्वेश्चन से कहती है कि ये बहुत ही लापरवाह है, तुम इसकी टेक केयर करना। तो क्वेश्चन कहता है कि मैं करूंगा। ये सब सुनकर चलने गुशन को घूर रही होती है। चलने की मॉम कहने लगती है कि यहाँ की सिक्योरिटी अच्छी नहीं है और जो सिक्योरिटी गार्ड है इस कम्युनिटी का वो तो हर वक्त गेम्स खेलता रहता है। क्वेश्चन कहता है कि फिक्र नहीं करें, अगर चलने को काम पर देर हो जाएगी तो मैं इसको खुद घर पर लेकर आऊंगा। चलने तो इसको हैरानगी से देख रही होती है। मॉम कहने लगती है कि ये तो बेस्ट है। चलने की मॉम गुशन से कहती है कि तुम मुझे अपना नंबर दे दो, अगर चलने को कुछ भी हुआ तो मैं तुम्हें कॉल कर पाऊंगी। गुशन जल्दी से चलने की मॉम को अपना नंबर दे देता है। ब्रेकफास्ट के बाद गुशन जब बर्तन धो रहा होता है तो चलने कहती है कि तुम आज इतना अजीब बर्ताव क्यों कर रहे हो। गुशन कहते हैं कि मैंने अभी तुम्हारी मॉम से वादा किया कि मैं तुम्हारा ख्याल रखूंगा, तो फिर मैं अपना वादा कैसे तोड़ सकता हूँ। अब चलने की मॉम इसे कहती हैं कि मैं वापस जा रही हूँ। चलने की अपनी मॉम से कहती हैं कि आप इतनी जल्दी जा रही हैं, कुछ दिन और ठहर जाएं। मॉम कहती है कि मैं यहाँ पर तुम्हारे ग्रैंडपा की मेडिसिन लेने के लिए आई थी तो सोचा तुमसे भी मिलती जाऊं। गोशन चलने की मॉम से कहता है कि मैं आपको छोड़ आता हूँ, तो चलने कहती है कि इसकी जरूरत नहीं है। गोशन कहने लगता है कि जब तुम्हारी मॉम बस लेकर पहुंचेंगी तो उनको टैक्सी के लिए दो घंटे इंतजार करना पड़ेगा, ये सेफ नहीं है। चलने की मॉम कहती है कि ये बिल्कुल ठीक कह रहा है। अब गोशन चलने की मॉम का सामान पकड़ता है और उनके साथ यहाँ से चला जाता है। इसके बाद गोशन जब चलने की मॉम को छोड़कर वापस आ जाता है तो ये चलने से कहने लगता है कि कल तुम्हें आर्ट डिपार्टमेंट के बेस्ट एम्प्लॉय के तौर पर चुना गया। चलने कहती कि हाँ, उन्होंने मेरे लिए ऑनलाइन ट्रॉफी भी ऑर्डर की। जब जियांग ने ये सब देख लिया तो मुझे तो डर था कि कहीं वो मुझे मार ही ना दें। गोशन कहता है कि उसने तुम पर गुस्सा नहीं किया बल्कि तुम्हें प्रमोट भी कर दिया।
चन्निंग कहती कि हाँ, लेकिन क्या तुम्हें मालूम है कि उसके दिमाग में क्या चल रहा है? गुशन कहने लगता है कि तुम्हें प्रमोट किया गया है क्योंकि तुम अपने काम में बहुत अच्छी हो। ये सुनकर चन्निंग खुश होती है, कहती है कि तुम ठीक कह रहे हो। जब ये दोनों बेंच पर बैठ जाते हैं तो गुशन इसे कह रहा होता है कि उसने तुम्हें इसलिए शायद प्रमोट किया क्योंकि वो तुम्हें अपने पास रखना चाहता है, क्योंकि अगर वो ऐसा ना करता तो तुमने नाइन्थ बिजनेस यूनिट में आ जाना था। चन्निंग कहती है कि तुम्हें इतना यकीन कैसे है? गुशन कहता है कि हम एक शर्त लगाते हैं। चन्निंग कहती है कि कैसी शर्त? गुशन कहता है कि अगर तुम हमारे डिपार्टमेंट में आ गई तो तुम्हें एक चीज का मुझसे वादा करना होगा। चन्निंग कहती है कि वो क्या है? तो गुशन कहता है कि वो मैं तुम्हें बाद में बताऊंगा। चन्निंग कहती है कि मुझे क्यों लग रहा है कि इसमें कोई ट्रिक है? गुशन कहता है कि क्या तुम डर गई हो? चन्निंग कहती है कि ऐसी बात नहीं है और ये गुशन के साथ शर्त लगाने के लिए तैयार हो जाती है और कहती है लेकिन अगर तुम हारे तो तुम सर्वर पर जाकर मुझे अपना मास्टर कहोगे। इन दोनों की ये डील फाइनल हो जाती है। अब ये दोनों जब ऊपर आते हैं तो चलने के घर से चंचे के चलाने की आवाज सुनाई दे रही होती है। दोनों जल्दी से अंदर आते हैं तो चंचे कहने लगती है कि मैं यहाँ पर यूएसबी ड्राइव लेने के लिए आई थी, लेकिन यहाँ पर एक कॉकरोच है। कॉकरोच का नाम सुनते ही चलनिंग भी सोफे के ऊपर खड़े होकर चिल्लाने लगती है। गुशन कहता है कि वो कहाँ पर है? तो चंचे कहती है कि बेडरूम में। गुशन इस कॉकरोच को मारने के लिए चलनिंग के बेडरूम में आ जाता है। गुशन कॉकरोच को चलनिंग की वार्डरोब में जाते हुए देखता है। जैसे ही चलनिंग की वार्डरोब खोलता है तो चलनिंग को याद आता है कि इसमें इसका स्केच पड़ा हुआ है, इसलिए जल्दी से आकर अपनी वार्डरोब बंद कर देती है। कहती है कि मुझे नहीं लगता वो यहाँ पर है। गुशन कहते हैं लेकिन मैंने उसको अभी जाते हुए देखा है। चलनिंग साथ ही इशारा करती है कि कॉकरोच तो सामने है। गुशन जैसे ही इस कॉकरोच को मारने वाला होता है तो चलनिंग जूता फेंक कर इस कॉकरोच को मार देती है। ये देखकर तो खुद भी हैरान हो रही होती है कि इसने ये कर दिया है। अब ये गुशन से कहती है कि तुम प्लीज मेरे लिए इसको साफ कर दो। ये कहकर ये अपने घर में चली जाती है। रात में चलनिंग जब मार्ट से वापस घर आ रही होती है तो ये अपनी दोस्त से फोन पर बात कर रही होती है। इतने में चलनिंग नोटिस करती है कि यहाँ पर कोई छुपकर इसको देख रहा है, इसलिए चलनिंग जल्दी जल्दी यहाँ से जाने लगती है। लेकिन साथ ही चलनिंग को किसी का साया दिखाई देता है। ये देखकर चलनिंग डर जाती है। चलनिंग जल्दी से भागकर अपने घर आ जाती है, लेकिन लिफ्ट से निकलने के फौरन बाद ही यहाँ की लाइट बुझ जाती है। ये देखकर चलनिंग और ज्यादा डर जाती है और इसको किसी के ऊपर आने की आवाज भी सुनाई दे रही होती है। चलनिंग जल्दी से गुशन के घर का दरवाजा खटखटाने लगती है। गुशन जैसे ही दरवाजा खोलता है तो चलनिंग इसको हक कर लेती है। गुशन भी इसको यूं देखकर डर जाता है, पूछने लगता है कि आखिर हुआ क्या है। चलनिंग काफी ज्यादा डर गई होती है और कहने लगती है कि मुझे लगता है कि कोई मेरा पीछा कर रहा है। गुशन कहते हैं कि क्या उसने तुम्हारा ऊपर तक पीछा किया है? तो चलनिंग कहती है कि मुझे वो दिखाई नहीं दिया, मैं लिफ्ट के जरिए ऊपर आई हूँ, लेकिन शायद वो सीढ़ियों के जरिए ऊपर आ रहा था क्योंकि मुझे सीढ़ियों से किसी के आने की आवाज सुनाई दे रही थी। गुशन अब देखने के लिए बाहर आता है तो चलनिंग भी इसके साथ आ जाती है। गुशन देखता है लेकिन यहाँ पर कोई भी नहीं होता। ये चलनिंग से पूछता है कि क्या कभी पहले ऐसा हुआ है? तो चलनिंग कहती है कि नहीं। गुशन कहता है कि सुबह मैंने तुम्हारे शूज को भी बिखरे हुए देखा था, इसलिए मुझे लगता है कि कोई तुम पर नजर रख रहा है। चलनिंग कहती है लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? गुशन कहता है कि हमें चलकर सीसीटीवी कैमरा चेक करने चाहिए। अब जब ये दोनों सिक्योरिटी गार्ड के पास आते हैं तो ये इनको बताने लगता है कि तुम लोगों की बिल्डिंग का एक कपल अपने अपार्टमेंट आते हुए एक दूसरे से झगड़ रहे थे, बाद में उनकी सुलह हो गई थी, लेकिन सीसीटीवी कैमरा में आने की वजह से उनको शर्मिंदगी हो रही थी, तो उन्होंने चुपके से सिक्योरिटी रूम में घुसकर वो वीडियो डिलीट कर दी, जिसकी वजह से हमारे सिस्टम में कोई वायरस आ गया। गुशन कहते हैं कि क्या मैं तुम लोगों का सिस्टम चेक कर सकता हूँ? तो सिक्योरिटी गार्ड इसको ऐसा करने की इजाजत दे देता है। गुशन जब इनका सिस्टम चेक करता है तो सिक्योरिटी गार्ड से कहता है कि मेरे घर पर एक प्रोग्राम है जो कि कैमरा सिस्टम को फिक्स कर देता है, हम वो ट्राई कर सकते हैं। ये सिक्योरिटी गार्ड कहते हैं कि मुझे माफ करना, लेकिन मैं इस बात का फैसला खुद नहीं कर सकता। अगर सिस्टम फिर से डाउन हो गया तो इसकी जिम्मेदारी मैं नहीं ले सकता, इसलिए हमें इंतजार करना पड़ेगा जब तक कंपनी मेंटेनेंस के लिए किसी को भेज नहीं देती। जैसे ये दोनों यहाँ से बाहर आते हैं तो गुशन कहता है कि हमें पुलिस को रिपोर्ट करना चाहिए। ये दोनों पुलिस स्टेशन आ जाते हैं। पुलिस ऑफिसर कहते हैं कि इस बार आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचा तो हम कोई एक्शन नहीं ले सकते, लेकिन नेक्स्ट टाइम अगर आपको कोई भी मसला हो तो फौरन पुलिस आपके पास आ जाए। लेकिन ये गुशन से कहने लगता है कि तुम्हारी गर्लफ्रेंड रात को इतनी देर से वापस आ रही थी, क्या तुम्हें नहीं चाहिए था कि तुम इसको पिक कर लेते? इससे पहले कि चनलिंग कुछ कह पाती, गुशन कहता है कि ये मेरी ही गलती है। गुशन कहता है कि मुझे समझ आ गई, अब मैं दोबारा इसको कभी भी अकेला नहीं छोड़ूंगा। तो चनलिंग पुलिस ऑफिसर से कहती है कि ये मेरा बॉयफ्रेंड नहीं है। पुलिस ऑफिसर कहता है कि इसी वजह से शायद तुमसे ब्रेकअप करने वाली है। ये चनलिंग से कहता है कि तुम गुस्सा मत करो, मुझे तो ये लॉयल दिखाई देता है, इसलिए तुम्हें इसको एक और चांस देना चाहिए। गुशन तो ये सब बातें सुनकर मुस्कुरा रहा होता है। गुशन अब चनलिंग का हाथ पकड़कर इसको यहाँ से लेकर जाने लगता है, लेकिन चनलिंग अपना हाथ पीछे करते हुए कहती कि तुम क्या कर रहे हो। जब ये दोनों वापस आ रहे होते हैं तो गुशन चनलिंग से इसका फोन मांगता है। गुशन चनलिंग के फोन में कुछ सेटिंग्स चेंज करता है और चनलिंग से कहता है कि तुम पावर बटन फाइव टाइम प्रेस करो। चनलिंग जब ऐसा करती है तो पुलिस और दूसरी इमरजेंसी सर्विसेज के साथ साथ इमरजेंसी कांटेक्ट में गुशन को भी कॉल आ जाती है। गुशन कहते हैं कि अगर तुम्हें कोई खतरा हुआ तो इसकी वजह से मैं सबसे पहले तुम्हारे पास आ सकता हूँ। चनलिंग गुशन को थैंक्स कहती है कि अगर आज रात तुम नहीं होते तो मैं बहुत पैनिक कर जाती। चनलिंग वापस घर आने के बाद अपना लॉक बार बार चेक कर रही होती, लेकिन ये सेटिस्फाइड नहीं होती तो ये अपने दरवाजे के सामने और भी सामान रख देती है। साथ ही दरवाजा नॉक होता है। चनलिंग पूछती है कि बाहर कौन है, तो गुशन कहता है कि मैं आया हूँ। अब चनलिंग ये सारा सामान साइड पर करने लगती है। गुशन ये आवाजें सुनकर चनलिंग को बुला रहा होता है तो चनलिंग कहती है कि थोड़ी देर वेट करो। गुशन तो परेशान हो जाता है कि पता नहीं क्या हो गया है। जब बहुत टाइम दरवाजा नॉक करने के बाद भी चनलिंग दरवाजा नहीं खोलती तो गुशन डिसाइड करता है कि ये अब दरवाजा तोड़ देगा। इतने में चनलिंग भी अपना सारा सामान साइड पर कर चुकी होती है। अब गुशन दरवाजा तोड़ने के लिए जैसे ही आगे बढ़ता है तो चनलिंग दरवाजा खोल देती है। गुशन अंदर आकर चनलिंग से पूछने लगता है कि क्या तुम ठीक हो, तुम्हें कोई चोट तो नहीं लगी? चनलिंग कहती है कि मैं ठीक हूँ। गुशन ये सारा सामान देखकर पूछने लगता है कि यहाँ पर क्या हुआ है। चनलिंग कहती है कि मैं अपने आप को सेफ रखने के लिए थोड़ी सी केयर कर रही थी। चनलिंग अब बाहर देखते हुए कहने लगती है कि बाहर मैंने अपना गार्बेज बैग रखा था, वो गायब हो गया है। तो गुशन कहता है कि वो मैंने फेंका है बाहर। चनलिंग ये सुनकर हैरान होती है। गुशन कहता है कि तुम अपना गार्बेज बैग बाहर ही रख दिया करो, अब से मैं तुम्हारे लिए फेंक दिया करूंगा। चनलिंग इसके लिए मान जाते हुए गुशन से कहने लगती कि तुम इस वक्त यहाँ पर क्यों आए। गुशन चनलिंग के घर की विंडोज को अच्छी तरह से लॉक कर देता है। गुशन बाहर आकर चनलिंग के कपड़ों के साथ अपने कपड़े टांग देता है, ये दिखाने के लिए कि जो भी चनलिंग का पीछा कर रहा है उसको ये लगे कि चनलिंग अकेली नहीं रहती। गुशन कहता है कि मैंने तुम्हें मेंस शर्ट ऑर्डर करते हुए देखा था, लेकिन एक ही शर्ट का हमेशा टंगा रहना रियल नहीं लगता। चनलिंग इस सब के लिए गुशन को थैंक्स कहती है तो गुशन कहता है कि तुम यहाँ से सारे दरवाजे लॉक कर कर सोना। गुशन ये कहने के बाद यहाँ से चला जाता है और चनलिंग इन्हीं कपड़ों को देखकर मुस्कुरा रही होती है।
ये पार्ट यहीं पर खत्म हो जाता है। आगे ड्रामे में क्या होने वाला है ये जानने के लिए देखिए नेक्स्ट पार्ट। तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड।